नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम शुरू करने जा रहे हैं John Galsworthy का नाटक Justice. Justice यानी कि न्याय। और इस ड्रामा में आप देखेंगे कि न्याय तो होता है, जैसा कानून है, कानून के अनुसार न्याय होता है, लेकिन न्याय की जो आत्मा है वो मर जाती है। हालाँकि John Galsworthy अपनी तरफ से ऐसा कोई कमेंट नहीं करते, लेकिन वो तो केवल तथ्यों को प्रस्तुत करते हैं कि भाई किसी ने अपराध किया है तो उसके खिलाफ कानून अपना काम करेगा। और यहाँ भी कानून ने अपना काम किया, लेकिन इंसानियत एक तरीके से शर्मसार हो गई। थोड़ा ख्याल रखा जाना चाहिए न्याय करते वक्त कि जो इंसान है वो एक ऐसा प्राणी है, उसे गलतियाँ हो जाती हैं। तो एक दया का, जैसे कि पोर्शिया ने कहा था ना, जब आप मर्चेंट ऑफ वेनिस मेरे साथ पढ़ रहे थे, कि न्याय करते वक्त एक दया का भाव भी न्यायाधीश को रखना चाहिए, राजा को अपने हृदय में रखना चाहिए। तो यहाँ न्याय करते वक्त वो दया का भाव नहीं था, इसलिए कुछ जिंदगियाँ बर्बाद हो जाती हैं इस नाटक में। और John Galsworthy को आप जानते हैं, वो अपने प्रॉब्लम प्लेज के लिए जाने जाते हैं, और यहाँ भी उन्होंने एक प्रॉब्लम हमारे सामने रखी है, न्याय की जो समस्या है। मतलब कानूनन तो न्याय हुआ, लेकिन क्या वास्तव में न्याय हुआ, ये एक बड़ा प्रश्न है। कानून की किताबों में हर अपराध के लिए एक दंड निश्चित किया गया है, और उसी हिसाब से यहाँ आप देखेंगे कि जो हमारा हीरो है, उसने जो अपराध किया था, उस अपराध के लिए कानून के अनुसार उसको दंडित किया जाता है। लेकिन इस नाटक को पढ़ते पढ़ते आप ये महसूस करेंगे कि वास्तव में ये न्याय की आत्मा का मर जाना था। अगर दो चार सेंटेंस में समराइज करना चाहूँ इस नाटक को, तो हम ये कह सकते हैं कि एक हीरो है, लड़का है, और जो देखता है कि एक महिला अपने पति के द्वारा पीड़ित है, उसके दो बच्चे हैं, और वो उसको सिंपैथी होती है उस महिला से, और उसकी मदद करने के लिए वो एक छोटा सा अपराध करता है, और उस अपराध की बड़ी भयंकर सज़ा उसको मिलती है। यहाँ हीरो की हमारे की ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है, उस महिला की तो हो ही जाती है, लेकिन आपको मतलब लास्ट तक आते आते आपकी आत्मा रोने लगेगी इस नाटक में। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इस नाटक के पात्रों से यहाँ मिल लेते हैं। ड्रामेटिस पर्सोना, जेम्स हाउ ये पिताजी हैं और वॉल्टर how ये बेटे हैं। तो ये पिता पुत्र दोनों ही सॉलिसिटर हैं। सॉलिसिटर एक लीगल प्रोफेशन में टर्म है। अब आम भाषा में तो हम सभी को वकील बोल देते हैं, लेकिन लीगल प्रोफेशन में ये लोग क्वालिफाइड होते हैं कन्वेयंसिंग के लिए। कन्वेयंसिंग मतलब प्रॉपर्टी का एक हाथ से दूसरे हाथ में हस्तांतरण होना, या फिर जो विल्स होते हैं, वसीयत जो होती हैं, उनको बनाने के लिए, दूसरे लीगल मैटर्स के लिए ये लोग क्वालिफाइड होते हैं, सॉलिसिटर्स कहलाते हैं।
अभी नीचे बैरिस्टर टर्म आएगा, वो भी वकीलों के लिए यूज़ होता है तो वहाँ भी मैं आपको बताऊँगी। फिर देखिए रॉबर्ट कॉक्सन, ये मैनेजिंग क्लर्क हैं, यानी इनका जो ऑफ़िस है उसको संभालते हैं। तो प्रबंधक क्लर्क आप, प्रबंधक बाबू बोल सकते हैं आप। विलियम फॉल्डर, ये हमारा हीरो है। The junior clerk, ये जूनियर क्लर्क है तो ये मतलब जो रॉबर्ट कॉक्सन है उनकी पोस्ट ऊपर है, मैनेजिंग क्लर्क है और ये जूनियर क्लर्क है तो इसकी पोस्ट छोटी है। अब देखिए, आपने मेरे साथ ओथेलो पढ़ा है, आपने मैकबेथ पढ़ा है और आपने हेमलेट पढ़ा है। वहाँ जो हीरोज़ हैं वो कितने उच्च स्तर के, यानी उनका एक अलग क्लास होता है, है ना, वो समाज के ऊँचे तबके से वो आते हैं। या फिर आपने जैसे डॉक्टर फॉस्टस भी पढ़ा था तो वो भी एक जाना माना विद्वान है अपने देश का। लेकिन जो John Galsworthy के हीरोज़ होते हैं वो कितने साधारण इंसान होते हैं। यहाँ एक जूनियर क्लर्क हमारा हीरो है। एरिस्टोटल के कंसेप्ट में तो ये कभी हीरो हो ही नहीं सकता था, है ना, तो इनका कंसेप्ट एकदम अलग है, आम आदमी इनका हीरो होता है। फिर जो नेक्स्ट कैरेक्टर है वो स्वीडल है, द ऑफ़िस बॉय, ऑफ़िस में काम करने वाला लड़का है। विस्टर है अ डिटेक्टिव, ये एक जासूस है from Scotland Yard, Scotland Yard से। काउली है a cashier of the bank, bank के कैशियर हैं। मिस्टर Justice फ्लॉयड हैं, ये जज हैं, न्यायाधीश हैं। Harold Cleaver an old advocate, ये एक बुजुर्ग वकील हैं, काउंसिल फॉर द क्राउन, यानी सरकारी वकील हैं, है ना। तो ये जो एडवोकेट हैं, एक तो होता है लॉयर, जिस किसी के पास भी लॉ की डिग्री है, जिसने आ, हमारे यहाँ जैसे एलएलबी कर लिया, एलएलबी पढ़ा हुआ है तो उसको वकील साहब बोल देते हैं, तो वो लॉयर हैं। लेकिन जिसने बार काउंसिल का एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं किया है ना, तो वो एडवोकेट नहीं होगा। तो एडवोकेट बनने के लिए आपको क्या ज़रूरी है, एक तो लॉ की डिग्री ज़रूरी है और दूसरा बार काउंसिल का आपको लाइसेंस भी ज़रूरी है। तो जिसने बार काउंसिल का एग्ज़ाम पास कर लिया है, बार एग्ज़ाम, तो वो एडवोकेट है। तो थोड़ा सा डिफरेंस है इनमें, आप याद रखेंगे ये डिफरेंस। और हेक्टर फ्रॉम है अ यंग एडवोकेट, ये एक युवा वकील हैं, द डिफेंस काउंसिल, तो ये डिफेंस के वकील हैं। फिर है अभी एक मूवी आई है, एक बंदा ही काफ़ी है, मनोज बाजपेयी की, तो उसमें बड़ी अच्छी सी ज़रह दिखाई गई है। मनोज बाजपेयी ने बहुत अच्छे वकील का किरदार निभाया है, सोलंकी साहब का। वो अगर आपने <laughs> देख लीजिएगा तो किस तरीके से डिफेंस काउंसिल होता है एक तो चलिए आगे बढ़ते हैं। कैप्टन डांसन वीसी, ये प्रिजन गवर्नर हैं, यानी जेल के गवर्नर हैं। फिर the reverend Hugh Walk, Hugh Miller a prison chaplain, तो ये जेल के पादरी हैं। फिर वुडर हैं, a chief warder of the prison, वो मुख्य वार्डर हैं जेल के। फिर Edward Clements, a prison doctor, ये जेल के डॉक्टर हैं, जेल में एक डॉक्टर भी होता है। फिर मोआनी क्लिप्टन ओ क्लियरी, ये कौन है? The convicts, ये भाई अपराधी हैं, दोषी हैं। और फिर रूथ हनीवेल, ये हमारी हीरोइन है। अब वुमन, एक महिला, the heroine जो इस नायिका है, in love with William Folder, ये विलियम फोल्डर से प्रेम करती है, यानी जो फोल्डर है और रूथ हनीवेल, इन दोनों का प्रेम संबंध है। लेकिन ये जो रूथ हनीवेल हैं ये मैरिड हैं, शादी हो चुकी है इनकी और इनके दो बच्चे भी हैं और ये अपने पति द्वारा प्रताड़ित हैं। फिर है अ नंबर ऑफ बैरिस्टर्स, बहुत सारे बैरिस्टर हैं। बैरिस्टर जनरली जिस किसी ने इंग्लैंड में, इंग्लैंड से पढ़ाई की है या ऑस्ट्रेलिया से पढ़ाई की है, वो बैरिस्टर्स कहलाते हैं ना। हाँ, सॉलिसिटर, सॉलिसिटर तो मैं आपको बता ही चुकी। और अशर, अशर कौन होते हैं? एक ऐसा व्यक्ति जो आपको सीट दिखाता है, जैसे आप सिनेमा हॉल में जाते हैं फिल्म देखने तो कोई बंदा आपको आपकी सीट बताता है कि साहब वो आपकी सीट है, वहाँ जाके बैठो। और ऐसे ही कोर्ट में भी जैसे आप बैठेंगे तो आपको आपकी सीट बताएगा, अशर बताएगा। फिर रिपोर्टर्स हैं, यानी जो रिपोर्ट पब्लिश करते हैं, पत्रकार कह सकते हैं आप इनको। ज्यूरी मैन, ज्यूरी के सदस्य हैं, जजेस होते हैं ये। वार्डर्स हैं, प्रिजनर्स हैं, कैदी हैं। टाइम जो है वो अबाउट 1910, तो ये अक्सर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में इस तरीके से पूछ लिया जाता है। सारे कैरेक्टर्स को जानना आपके लिए ज़रूरी है और टाइम जानना आपके लिए ज़रूरी है। तो ये याद रखिएगा कि 1910 में ये सेट है ड्रामा। प्लेस क्या है? इंग्लैंड है। एक्ट वन में the office of James and Walter Howe, तो एक्ट वन में जो सीन है वो कहाँ का है? जेम्स हाउ और वॉल्टर how, इन दोनों से आप परिचित हैं, बाप बेटे हैं, सॉलिसिटर हैं, इनके ऑफिस का दृश्य है और जुलाई की मॉर्निंग है। एक्ट सेकंड एसाइजेस, एसाइजेस मतलब कि कोर्ट ऑफ Justice होता है, जहाँ जनरली जो ट्रायल मेथड होता है वो ज्यूरी के द्वारा होता है।
और जो सेकंड एक्ट है वो अक्टूबर आफ्टरनून में है, तो ये भी आपको याद रखना है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में ये पूछ लिया जाता है कि सेकंड एक्ट किस वक्त का है, तो वो अक्टूबर की शाम का है। फिर है एक्ट थर्ड अ प्रिजन, तो जो तीसरा एक्ट है वो जेल में है, दिसंबर के महीने का। Scene one the governor's office, तो जो पहला सीन है वो गवर्नर के ऑफिस का है। सीन टू कॉरिडोर का है और सीन थ्री अ सेल, एक मतलब सेल का है जिसमें कैदी रहते हैं, अपनी अपनी सेल में रहते हैं। फिर जो एक्ट फोर है the office of James and Walter Howe, तो एक्ट फोर फिर से जेम्स और वॉल्टर Howe के ऑफिस का है। एक्ट फर्स्ट भी वहीं था और एक्ट जो फोर्थ है लास्ट वो भी वहीं है। टू इयर्स लेटर, दो साल बाद, मार्च की सुबह में, ठीक है। और नोट क्या है, the play was first perform, ये नाटक सबसे पहले इसका मंचन किया गया था at the Duke of York's theatre. कहाँ पर मंचन किया गया था ये आपको याद रखना है, ये भी पूछ लिया जाता है सवाल, लंदन में ऑन फरवरी 11 1910, 11 फरवरी 1910 को इस नाटक का मंचन किया गया था। और अब हम शुरू करते हैं एक्ट फर्स्ट। स्टेज डायरेक्शन देखिए, उसी तरीके से बड़ी सी स्टेज डायरेक्शन है जैसे कि आपने आर्म्स एंड the man में भी देखी थी, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ वो भी लंबी लंबी स्टेज डायरेक्शन देते हैं, और यहाँ John Galsworthy ने भी काफ़ी बड़ी स्टेज डायरेक्शन दे रखी है, यानी कि जब स्टेज खुलती है तो उस पर क्या क्या दिखता है आपको। The scene is the managing clerk's room, तो जो दृश्य है वो मैनेजिंग क्लर्क के कमरे का है, at the office of James and Walter Howe, James और वॉल्टर Howe के ऑफिस में, on a July morning, जुलाई की एक सुबह को। The room is old fashion, जो कमरा है वो पुराने तरीके का है, फर्निश्ड यानी अच्छे से सुसज्जित है, वेल डेकोरेटेड है, with well worn mahogany. Well worn मतलब जो लंबे समय से यूज की गई हो, पुरानी महोगनी उसमें लगी हुई है, ये बड़ा महँगी लकड़ी होती है महोगनी की। एंड लेदर, और उसमें चमड़े की भी चीज़ें हैं, चमड़े का भी काम है। And lined with tin boxes, और वहाँ पर टिन के बक्सों की पंक्ति लगी हुई है। एंड एस्टेट प्लान्स, और एस्टेट प्लान्स मतलब जो आगे बनने वाली बिल्डिंग है उनके प्लान हैं, मतलब उनके चार्ट हैं, उनके मैप्स हैं जो आगे बनने वाले हैं। फिर it has three doors, इसके तीन दरवाजे हैं, two of them close together in the centre of a wall, और जिसमें से दो दरवाजे बिल्कुल आसपास हैं, बीच में, दीवार के बिल्कुल बीच में हैं। One of these two doors, इन दोनों दरवाजों में से एक leads to the outer office, बाहर के ऑफिस की तरफ ले जाता है, which is only divided, जो कि बटा हुआ है, from the managing clerk's room, managing clerk के कमरे और उसके बीच में आ, क्या है, by a partition of wood and clear glass. तो ये जो ऑफिस है वो बटा हुआ है, तो काय से पार्टीशन किससे हो रहा है, लकड़ी से और कांच से।
And when the door into this office is open और जब इस ऑफ़िस का दरवाज़ा खोला जाता है there can be seen तो देखा जा सकता है the wide outer door बाहर का चौड़ा दरवाज़ा leading out on to the stone stairway of the building और वो दरवाज़ा कहाँ ले जाता है? लीडिंग आउट मतलब ले जाता है टू the stone stairway यानी पत्थर के जीने की ओर, पत्थर की सीढ़ियों की ओर ऑफ़ the building जो कि इस इमारत की हैं। The other of these two centre doors इन दो बीच के दरवाजों में से जो दूसरा दरवाज़ा है leads to the junior clerk's room वो जूनियर क्लर्क के कमरे में जाता है। जूनियर क्लर्क से आप परिचित हैं, हमारा हीरो है Folder the third door is that leading to the partner's room और जो तीसरा दरवाज़ा है, वो पार्टनर के कमरे में ले जाता है। The managing clerk Coxon is sitting तो जब दृश्य खुलता है तो हमको किसके दर्शन होते हैं सबसे पहले? कोक्सन दिखाई देता है। तो ये भी याद रखिएगा कि पहले दृश्य में जब दृश्य खुलता है तो हमको कौन दिखाई देता है? तो कोक्सन दिखाई देता है। हर चीज़ को बहुत बारीकी से पढ़िए, खासकर वो लोग जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं। जैसे टीजीटी की जो लोग तैयारी कर रहे हैं। टीजीटी यूपी टीजीटी में John Galsworthy प्रेस्क्राइब्ड है और जो लोग यूपी टीजीटी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए Justice पढ़ना बहुत ज़रूरी है और बड़े बारीकी से पढ़ना ज़रूरी है। तो managing clerk Coxon is sitting at his table adding up figures तो वो कुछ फिगर ऐड कर रहा है, जोड़ रहा है है ना? दो प्लस चार प्लस छः प्लस सात तो ऐसे करके वो adding up figures in a passbook एक पासबुक में। एंड मर्मरिंग और बड़बड़ा रहा है their numbers उनकी संख्याएँ टू हिमसेल्फ अपने आप से अकेला अकेला जोड़ रहा है। जैसे आपने देखा होगा कुछ लोग बोल बोल के काउंट करते हैं या पढ़ते भी हैं तो बोल बोल के पढ़ते हैं तो वैसे ही वो बोल रहा है। He is a man of sixty खास ध्यान रखना है कि वो साठ साल का व्यक्ति है। वियरिंग स्पेक्टिकल्स पूछ लिया जाता है इसके बारे में, कोक्सन किस प्रकार का व्यक्ति है। हर कैरेक्टर के बारे में आपको याद रखना है कौन किस प्रकार की उसकी फिजिक है, किस तरीके की शारीरिक बनावट है, क्या एज है, तो याद रखिएगा साठ साल का व्यक्ति है। वियरिंग स्पेक्टिकल्स, चश्मा पहन रखा है, रेदर शॉर्ट, मतलब अपेक्षाकृत उसकी जो लंबाई है वो छोटी है, विद अ बाल्ड हेड, सिर उसका गंजा है, and an honest pug dog face, और उसका जो चेहरा है, मतलब पग डॉग आपने कुत्ता देखा होगा, उसके लंबे लंबे बाल होते हैं, बड़ा मासूम सा चेहरा होता है उसका, तो उसी प्रकार का ईमानदार पग डॉग फेस है उसका, है ना, लंबे लंबे बालों वाला छोटा सा कुत्ता होता है, आपने देखा होगा। तो उस तरीके का उसका चेहरा, यानी उसको देख के आ, कोई सोच ही नहीं सकता कि ये बंदा बेईमानी कर सकता है, तो उसके चेहरे से ही ईमानदारी झलकती है, इस तरीके का चेहरा है। He is dressed in a well worn black frock coat, तो देखिए उसकी ड्रेस कैसी है, वेल वॉर्न मतलब वही काफ़ी यूज़ किया गया। पहले भी ये वेल वॉर्न वर्ड आ चुका है, महोगनी के रेफरेंस में आया था तो जो ये महोगनी का फर्नीचर था, देखिए यहाँ जो आपने पढ़ा था ये वेल वॉर्न तो जो यूज़ करके जो चीज़ पुरानी हो जाती है वो वेल बॉर्न कहलाती है। तो यहाँ भी वो वेल वॉर्न ब्लैक फ्रॉक है जो उन्होंने पहन रखी है, काफ़ी समय से पहन रहे हैं कोट, फ्रॉक कोट है। And pepper and salt trousers, अब ये जो पेपर है वो काली होती है, काली मिर्च, और सॉल्ट सफ़ेद होता है। तो पेपर एंड सॉल्ट ट्राउजर्स का मतलब हुआ कि एक ऐसा उन्होंने ट्राउजर्स पायजामा पहन रखा है जिसमें काली और सफ़ेद धारियां हैं। कोक्सन, तो अब देखिए कोक्सन का डायलॉग देखिए। And five twelve and three fifteen nineteen twenty three thirty two forty one. अब इनकी हिंदी करने की ज़रूरत है क्या? वैसे तो आपको आती हैं ये सारी गिनतियाँ। पाँच, बारह, तीन, पंद्रह, उन्नीस, इक्कीस, बत्तीस, चालीस, है ना, फोर्टी वन, फोर्टी वन, अच्छा इकतालीस हो गया। एंड कैरी फोर, कैरी का मतलब वो हासिल्ला के, हम बोलते हैं ना जब काउंट करते हैं तो हासिल्ला का दो बचा, तो कैरी फोर मतलब हासिल्ला, तो चार हासिल का हुआ। He ticks the page, page पर एक टिक का निशान लगाता है। एंड गोज ऑन मर्मरिंग, और फिर बड़बड़ाने लगता है। Five seven twelve seventeen twenty four and nine thirty three thirteen and carry one, तो इतनी सारे नंबर बोल के फिर हासिल का एक। He again makes a tick, और फिर से एक निशान लगाता है। The outer office door is opened, जो बाहर का ऑफिस दरवाजा है वो खुलता है। And Sweedle the office boy, Sweedle इससे आप परिचित हैं, ऑफिस में काम करने वाला लड़का है, वो आता है। Appears closing the door behind, वो आता है और पीछे से दरवाजे को बंद कर देता है। He is a pale youth of sixteen, ये भी आपको याद रखना है, बड़ा पीला सा युवक है, सोलह साल का। विद स्पाइकी हेयर, उसके जो बाल हैं वो नुकीले से हैं, कुछ लोगों के देखे होंगे बड़े हार्ड कांटे जैसे बाल होते हैं, स्पाइक माने कांटा होता है, तो नुकीले से उसके हार्ड बाल हैं। Coxswain with grumpy expectation, grumpy मतलब वही निष्क्रिय उदास सा चेहरा, अपना वैसे ही चेहरे, सीरियस चेहरे के साथ। एक्सपेक्टेशन मतलब उसकी तरफ देखते हैं, मतलब पूछने के अंदाज में भाई कैसे आए हो अंदर, लेकिन बोलते कुछ नहीं है। एंड कैरी वन, और हासिल्ला का एक, वो अपने हिसाब किताब में लगे रहते हैं। Sweedle, there is a party wants to me see Falder Mister Coxon. बाहर एक पार्टी मतलब कोई एक व्यक्ति है जो कि मिलना चाहता है, फोल्डर से कोई मिलने आए हैं। Coxswain five nine sixteen, Coxswain अपना हिसाब ही जोड़ते रहते हैं। Twenty one twenty nine and carry two, और फिर हासिल्ला का दो। Send him to Morris, what name, अच्छा उसे मॉरिस के पास भेज दो जो भी आया है मिलने, नाम क्या है? स्वीडल, हनीबल, हनीबल नाम है। Coxswain, what is his business, उसका काम क्या है? Sweedle, it is a woman, अरे वो his his कर रहा है ना, तो मतलब वो आदमी नहीं है भाई, वो औरत है। कोक्सन, अ लेडी, क्या एक संभ्रांत महिला है? नो अ पर्सन, नहीं एक साधारण महिला है। तो देखिए थोड़ा डिफरेंस आपको दिखेगा कि जो बड़े घर की या वैसी भद्र महिला हैं वो लेडी कहलाती हैं और जो सिंपल घर की हैं वो केवल ए पर्सन। भाषा का अंतर देखिएगा आप कि वो बड़े घर की महिला नहीं है, वो सिंपल हैं। तो कोक्सन अगर बड़े घर की महिला है तो फिर अलग बात हो जाती है ना, उनका अलग रुतबा होता है। कोक्सन आस्क हर इन, ठीक है, अंदर बोल आने को कहो। Take this passbook to James, ये पासबुक जेम्स के पास ले जाओ। He closes the passbook, वो पासबुक को बंद करता है। Sweedle reopening the door, Sweedle फिर से दरवाजे को खोलते हुए, will you come in please, क्या आप अंदर आएंगी? रूथ हनीवेल कम्स इन, तो जो हमारी हीरोइन है रूथ हनीवेल वो अंदर आती हैं। She is a tall woman. अब उनका फिजिक देखिए, आ, वो एक लंबी महिला है, 26 इयर्स ओल्ड, उम्र देखिए उनकी 26 साल है। 26 साल काफ़ी मतलब युवक युवती ही है 26 साल की। अनप्रिटेंशियसली ड्रेस्ड, अनप्रिटेंशियसली मतलब सिंपली, उसने बहुत साधारण तरीके की ड्रेस पहन रखी है, सादे हैं लेकिन अच्छे अच्छे हैं, मतलब ठीक ठाक हैं कपड़े, वैसे नहीं कि फटे पुराने, लेकिन अच्छे ड्रेस पहन रखी है और सिंपल है। With black hair and eyes, उसके काले बाल हैं और काली आंखें हैं। देखने मतलब क्या हुआ अभी पूरा सुन लीजिए। And an ivory white clear cut face, और आइवरी हाथी दांत के जैसा सफ़ेद क्लियर कट चेहरा है, यानी कि क्या मतलब हुआ, बहुत खूबसूरत है। 26 साल की है, शादी हो चुकी है, दो बच्चे भी हैं, लेकिन वो बहुत खूबसूरत है। आइवरी वाइट उसका फेस है, काली आंखें हैं, गोरे एकदम गोरे चेहरे पर काली काली आंखें और काले काले बाल, आप सोच सकते हैं बहुत खूबसूरत लग रही होगी। She stands very still, वो बहुत शांत खड़ी होती है, having a natural dignity of pose and gesture. अब देखिए अट्रैक्शन है उसमें, एक ग्रेस है, ऐसे ही मतलब जो फिजिक है वो भी काउंट करती है किसी को दूसरे की तरफ अट्रैक्ट करने में। तो जो हमारा हीरो है फोल्डर, वो तो अनमैरिड है, अब वो इसकी तरफ अट्रैक्ट हुआ है, तो इसमें काफ़ी जो मात्रा है, काफ़ी जो रोल है इसकी फिजिक का भी है, वो खूबसूरत भी है। दूसरा अपने पति के द्वारा पीड़ित है तो सिंपैथी भी है उसके प्रति। She stands very still, वो बहुत शांत खड़ी है, having a natural dignity of pose, तो जो नेचुरल डिग्निटी होती है, एक सम्मान होता है, एक खूबसूरती होती है पोज खड़े होने की, है ना, खड़े होने की या बैठने की जो पोस्चर होता है, एंड जेस्चर, और जो उसका हाव भाव है उसमें भी एक डिग्निटी है, उसमें भी एक ग्रेस है, उसमें भी एक खूबसूरती है।
Sweedle goes out with the passbook into the partners room. तो पासबुक लेके स्वीडल तो पार्टनर्स रूम में चला जाता है। Coxon looking round at Ruth, Coxon Ruth की ओर देखता है। The young man's out, वो युवक बाहर है। सस्पिशियसली, थोड़ा शक करते हुए, स्टेट योर बिजनेस प्लीज, कृपया अपना काम बताइए। Ruth who speaks in a matter of fact voice, जो कि मैटर ऑफ फैक्ट मतलब बड़ी क्लियर आवाज़ में, स्पष्ट आवाज़ में बोलती है। And with a slight west country accent, और उसका जो एक्सेंट है, सभी का एक्सेंट आपने देखा होगा अलग होता है, है ना। हम अलग तरीके से इंग्लिश बोलते हैं, जापानी अलग तरीके से बोलते हैं, चीनी अलग तरीके से बोलते हैं, तो सभी का अलग अलग एक्सेंट होता है। तो इसका वेस्ट कंट्री एक्सेंट है, यानी पश्चिम की ओर का, अपने इंग्लैंड में जो पश्चिम की ओर का एक्सेंट है उसका। It's a personal matter sir, sir मेरा जो मामला है वो व्यक्तिगत है। Coxon, we don't allow private callers here, यहाँ पर हम व्यक्तिगत मिलने वालों को इजाज़त नहीं देते, अनुमति नहीं देते। Will you leave a message, क्या आप एक संदेश छोड़ सकती हैं? मतलब कि ये महिला फोल्डर से मिलना चाहती है और कोक्सन चाहता है कि यहाँ पर्सनल मीटिंग ना हो, तो वो कहता है कि आप मैसेज छोड़ दीजिए फोल्डर के लिए। Ruth, I would rather see him please, नहीं मैं मैसेज छोड़ने की बजाय उससे मिलना चाहूँगी। She narrows her dark eyes, वो अपनी आँखों को थोड़ा सा सिकोड़ती है। And gives him a honeyed look, और उसकी तरफ एक आकर्षक सी दृष्टि डालती है। कोक्सन एक्सपेंडिंग, कोक्सन थोड़ा सा <laughs> अचकचाता है। It's all against the rule, ये सब uh, नियमों के खिलाफ है। Suppose I had my friends to see me, अब मान लो मेरे ही दोस्त मुझसे यहाँ मिलना है आ जाएँ, it would never do, तो ये बिल्कुल नहीं चलेगा ना। रूथ, नो सर, हाँ सही नहीं चलेगा। Coxon a little taken aback, थोड़ा सा आश्चर्यचकित होते हुए, एग्जैक्टली, हाँ बिल्कुल, यानी रूथ उसके लिए तो कह रही है कि हाँ ऐसा नहीं चलेगा, तो उसे बड़ा आश्चर्य हुआ कि अच्छा इस बात से तो सहमत हो रही है कि नहीं मेरा दोस्त मुझसे यहाँ मिलने नहीं आ सकते और अपने खुद मिलने आई है, तो वो थोड़ा सा टेकन अबैक, आश्चर्यचकित होते हैं। तो एग्जैक्टली हाँ बिल्कुल वैसे ही। And here you are wanting to see a junior clerk, और मैं तो भैया फिर भी सीनियर हूँ, है ना, मैनेजिंग क्लर्क हूँ, और तुम यहाँ एक जूनियर क्लर्क से मिलना चाहती हो। रूथ, यस सर, हाँ सर मिलना चाहती हूँ, I must see him, मेरा उससे मिलना ज़रूरी है, मिलना चाहती हूँ। Coxon turning full round to her with a sort of outraged interest, अब वो पूरा उन, उसकी तरफ मुड़ते हैं और बड़े गुस्से से आउटरेज जब कोई होता है तो गुस्से में होता है तो गुस्से के हाव भाव से वो उसकी तरफ़ मुड़ते हैं और कहते हैं but this is a lawyer's office लेकिन ये एक वकील का ऑफ़िस है go to his private address अगर तुम्हें उससे मिलना ही है तो उसके प्राइवेट एड्रेस पर जाओ, उसके घर पर जाओ। Ruth he is not there वो अपने घर पर नहीं है। कोक्सन अनईजी कोक्सन थोड़े से बेचैन होके कहते हैं are you related to the party क्या तुम उससे संबंधित हो? रूथ नो सर नहीं मतलब मैं उसकी रिलेटिव नहीं हूँ। कोक्सन इन रियल एम्बेरसमेंट अब तो वो और ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। I don't know what to say अब मेरी समझ में नहीं आ रहा कि मैं तुमसे क्या कहूँ। It's no affair of the office ये ऑफ़िस का काम नहीं है, यानी इस तरीके से किसी से पर्सनली मिलना, ये ऑफ़िस का काम थोड़ी है ऑफ़िस में आके मिलवाना। तो रूथ कहती है but what am I to do लेकिन मैं क्या करूँ? कोक्सन डियर मी हाय I can't tell you that मैं तुम्हें नहीं बता सकता कि तुम क्या करोगी। स्वीडल कम्स बैक स्वीडल वापस आता है। He crosses to the outer office वो बाहर के ऑफ़िस को uh, निकलता है क्रॉस करके and passes through into it और इससे होकर गुजरता है विद अ क्विजिकल लुक और जो उसकी लुक है वो क्विजिकल है मतलब कि सस्पिशियस सी और स्ट्रेंज सी है। यानी <clears throat> कोक्सन इस औरत से इतनी देर से बतिया रहे हैं। तो <laughs> उसको थोड़ा सा शक हो रहा है तो बड़ी विचित्र सी उसकी नज़र है एट कोक्सन कोक्सन के ऊपर डालता है carefully leaving the door an inch or two open अब वो क्या करता है कि आवाज़, क्या बात हो रही है वो बाहर सुनाई दे, इसके लिए वो एक या दो इंच दरवाजे को खुला छोड़ जाता है जानबूझकर केयरफुली माने बड़ी सावधानी से। Coxswain fortified by this look अब कोक्सन को ये जो लुक है उसका बड़ा इससे थोड़ी उनको ताकत मिलती है मतलब हिम्मत मिलती है। This won't do ये नहीं चलेगा you know तुम जानती हो this won't do ये नहीं चलेगा एट ऑल बिल्कुल भी नहीं। Suppose one of the partners came in अब मान लो कोई पार्टनर आ गया तो an incoherent knocking and chuckling is heard from the outer door office एक इनकोहेरेंट मतलब जिसमें कोई कोहेरेंस नहीं है, यानी उथल पुथल सी इरेगुलर सी रुक रुक कर चलने वाली ऐसी नॉकिंग खटखटाहट एंड चकलिंग माने हंस, हंसने की आवाज़ is heard सुनी जाती है from the outer door office यानी जो बाहर के दरवाज़ा है ऑफ़िस का, वहाँ से एक आवाज़ सुनाई देती है। Sweedle putting his head in अपना सिर अंदर घुसाते हुए स्वीडल बोलता है there are some children outside here यहाँ कुछ बच्चे हैं बाहर। Ruth they are mine please अरे भाई, वो मेरे बच्चे हैं। Sweedle shall I hold them in check क्या मैं उनकी शैतानी को रोकूं? Ruth they are quite small sir अरे वो बहुत छोटे बच्चे हैं भाई। Takes she takes a step towards Coxon वो एक कदम कोक्सन की ओर बढ़ती है। Coxon you mustn't take up his time in office hours तुम्हें ऑफ़िस के ड्यूरेशन में, यानी जो ऑफ़िस का समय है, उसमें उसका समय बर्बाद करने नहीं आना चाहिए, यानी फाल्डर से मिलने नहीं आना चाहिए। We are a clerk short as it is हमें यहाँ पहले ही एक क्लर्क की कमी है, यानी काम बहुत ज़्यादा है और एक क्लर्क की कमी पहले ही चल रही है और इस बीच तुम मिलने आ गई। Ruth it's a matter of life and death ये ज़िंदगी और मौत का मामला है। कोक्सन अगेन आउटरेज्ड कोक्सन फिर से गुस्से से लाइफ एंड डेथ ज़िंदगी और मौत का। स्वीडल here is Falder अरे फाल्डर आ गया। Falder has entered through the outer office Falder बाहर के ऑफ़िस से प्रवेश करता है। He is अब देखिए अपने हीरो से मिली है और वो किस तरीके की उसकी फिजिक है। He is a पेल तो उसका जो रंग है वो पीला है। गुड लुकिंग यंग मैन यानी देखने में खूबसूरत नौजवान है। With quick rather scared eyes उसकी आँखें क्विक हैं शार्प हैं रेदर स्केयर्ड अपेक्षाकृत डरी हुई हैं। मतलब उनमें बहुत ज़्यादा हिम्मत और बहुत ज़्यादा कड़कपन नहीं है, थोड़ी सी डरी हुई सी आँखें हैं। He moves towards the door अच्छा थोड़ा सा अगर व्यक्ति कोई गलती करके आता है तो भी उसकी आँखों में हल्का सा डर होता है। तो कुछ उस तरीके का भी डर है क्योंकि वो गलती मेरे हिसाब से कर चुका है। He moves towards the door of the clerk's office तो वो क्लर्क के ऑफ़िस के दरवाजे की ओर मुड़ता है एंड स्टैंड्स there इररिजोल्यूट और वहाँ पर खड़ा हो जाता है। इररिजोल्यूट का मतलब होता है थोड़ा सा हेजिटेटिंगली हिचकिचाते हुए से खड़ा हो जाता है। Coxon well I will give you a minute ठीक है, मैं तुम लोगों को एक मिनट देता हूँ। It's not regular ये मतलब रोज़ाना होने वाला काम नहीं है, यानी ये ऑफ़िस के अगेंस्ट है ऑफ़िस के रूल्स के अगेंस्ट है जो तुम कर रहे हो। रेगुलर नहीं है ये काम नॉर्मल नहीं है। Taking up a bundle of papers तो कागज़ों का एक गट्ठर उठाता है। He goes out into the partner's room और वो पार्टनर के कमरे में चला जाता है। Ruth in a low hurried voice low मतलब रूथ एक धीमी और तेज आवाज़ में मतलब जल्दबाजी में बोलती है he is on the drink again यानी फिर से उसने शराब पी अपने पति के लिए बोल रही है विल उसका नाम है। तो विल ने शराब पी फिर से he try to cut my throat last night पिछली रात तो उसने मेरा गला काटने की कोशिश की। I came out with the children मैं बच्चों को लेकर भाग आई बिफोर he was awake इससे पहले कि वो जग पाता। I went round to you मैं तुम्हारे घर भी गई थी। Falder I have changed my digs मैंने अपना डिग्स माने मैंने अपना घर बदल लिया है, अपना जो रहने का स्थान है वो बदल लिया है। Ruth is it all ready for tonight क्या आज रात के लिए सब कुछ तैयार है? यानी इनका भागने का प्लान है है ना? जो रूथ हनीवेल है वो फाल्डर के साथ भागने का दोनों का प्लान है। वो अपने घर से अपने बच्चों को ले आई है, दो बच्चों की माँ है। तो हमारे यहाँ तो भाई हमारे समाज में तो इसको बहुत ही बहुत ही बुरा माना जाता है, चाहे पति कितना भी बुरा हो आपका, है ना, रोज़ मारे पीटे, आपका गला काट दे, दारू पीता हो, लेकिन अपने पति को छोड़कर किसी और लड़के के साथ, वो भी दो बच्चों को लेकर भागना, not tolerable. तो हमारे यहाँ तो बहुत ही बुरा माना जाएगा, लेकिन जो भी है, तो इनका भागने का प्लान है और वो कह रही है कि क्या आज की रात का सब प्लान तैयार है। Falder, I have got the tickets, मुझे टिकट्स मिल गए हैं, मैंने टिकट ले लिए हैं। मीट मी, मुझको मिलना, एट इलेवन फोर्टी फाइव, ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर, at the booking office, booking office में। फॉर गॉड सेक, भगवान के लिए, don't forget, भूल मत जाना, we are man and wife, अब तुम्हें ये ध्यान रखना है कि हम पति पत्नी हैं, यानी अब किसी को भी <coughs> ये जाहिर नहीं करना है कि हमारी शादी नहीं हुई है, तुम्हारा कोई दूसरा पति है। तो ऐसे बहुत सारे केस आते हैं, अब तो भारत में खूब आते हैं इस तरीके के केस के कोई मतलब बिना शादी के ही लोग मैन एंड वाइफ यानी हस्बैंड वाइफ बन के रहते हैं। तो वही कह रहा है कि अब ध्यान रखना। Looking at her with tragic intensity, उसकी ओर देखते हुए बड़ी करुणा की दृष्टि से, रूथ, मतलब बड़े भाव विभोर होकर वो बोलता है, Ruth, Ruth, you are not afraid of going, तुम्हें जाने में डर तो नहीं लग रहा है, are you, क्या तुम्हें लग रहा है? Falder, have you got your things and the childrens, क्या तुमने समेट ली हैं अपनी चीज़ें और बच्चों की चीज़ें, यानी अपना और बच्चों का सामान ले लिया है? Ruth, had to leave them, मुझे वो सब सामान छोड़ना पड़ा, for fear of waking Honeywill, कि मुझे डर ये था कि हनीविल जग जाएगा, यानी मेरा पति जग जाएगा। ऑल बट वन बैग, सब कुछ छोड़ना पड़ा सिवाय <coughs> एक बैग के, बस एक बैग लेकर आई हूँ। I can't go near home again, अब मैं अपने घर के पास भी नहीं फटक सकती। फाल्डर विंसिंग, फाल्डर थोड़ा सा वेदना प्रकट करते हुए, परेशान होते हुए, all that money gone for nothing, वो सारा पैसा सब बर्बाद हो गया। How much must you have, अब तुम्हें कितने पैसे और चाहिए? रूथ, सिक्स पाउंड्स, छः पाउंड चाहिए। I could do with that, मैं इतने में काम चला लूँगी, I think, मुझे लगता है। <clears throat> Falder, don't give away where we are going, यानी किसी को मत बताना, गिव अवे मतलब रिवील करना, तो किसी को मत बताना कि हम कहाँ जा रहे हैं। एज if to himself, जैसे कि अपने आप से कर रहा हो। When I get out there, जब मैं वहाँ पहुँच जाऊँगा, I mean to forget it all, तो मेरा इरादा है कि मैं ये सब कुछ भूल जाऊँगा। Ruth, if you are sorry, अगर तुम्हें दुख है जाने में, से सो, तो ऐसा बता दो। I would sooner be killed, अच्छा, he killed me, I would sooner यानी मैं ये ज़्यादा पसंद करूँगी, ही किल्ड मी, कि मेरा पति मुझे मार डाले, then बजाय इसके, टेक you, तुमको ले जाऊँ, अगेंस्ट your will, तुम्हारी इच्छा के खिलाफ।
Falder with a queer smile एक विचित्र सी मुस्कान के साथ We have got to go नहीं, हमें जाना है। I don't care मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। I will have you मैं तुम्हें पाकर रहूँगा। Ruth you have just to say तुम्हें बस कहना है मतलब अगर तुम नहीं जाना चाहते तो तुम बस बोल दो। It's not too late अभी बहुत ज़्यादा देर नहीं हुई है। फाल्डर It's too late नहीं, अब बहुत देर हो चुकी है। Here seven pounds ये लो, सात पाउंड रखो। Booking office eleven forty five और ग्यारह पैंतालीस पर बुकिंग ऑफिस पर मिलना टू नाइट आज की रात। If you weren't what you are to me Ruth अब वो कह रहा है <coughs> थोड़ा सा सेंटेंस घुमाकर बनाया है, लेकिन मतलब इसका यह है if you weren't का मतलब काश तुम ना होती वॉट जो कुछ भी you are तुम हो टू मी मेरे लिए रूथ काश जो तुम मेरे लिए हो वो ना होती, है ना? हमें काश तुमसे मोहब्बत ना होती, कहानी हमारी हकीकत ना होती, गाना सुना होगा आपने तो काश वो तुम ना होती मेरे लिए जो तुम हो। Ruth kiss me they cling together passionately वो मतलब बड़े भावनाओं सहित आलिंगन करते हैं एक दूसरे का then fly apart फिर एकदम से झटके से अलग हो जाते हैं just as Coxon re enters the room जैसे ही कोक्सन कमरे में वापस प्रवेश करता है। Ruth turns and goes out through the outer office Ruth मुड़ती है और बाहर वाले ऑफिस से होकर निकल जाती है। Coxon advances deliberately to his chair and seats himself Coxon मतलब जानबूझकर बड़ी सावधानी से अपनी सीट की तरफ जाता है और वहाँ बैठ जाता है। Coxon this isn't right Falder ये ठीक नहीं है Falder Falder it shan't occur again sir sir ये फिर से नहीं होगा, ऐसा फिर से नहीं होगा। Coxon it's an improper use of these premises ये इम्प्रॉपर माने अनुचित प्रयोग है, उपयोग है ऑफ these premises माने इस बिल्डिंग का, इस जगह का। फाल्डर यस सर हाँ बिल्कुल sir Coxon you quite understand तुम uh, ये अच्छे से समझते हो the party was in some distress कि ये जो थी पार्टी मतलब कि जो रूथ के लिए कह रहा है कि वो काफ़ी परेशानी में थी and having children with her और उसके साथ बच्चे भी थे। I allowed my feelings he opens the drawer and produces from it a tract तो uh, वो कहता है कि I allowed my feelings मेरी मैंने अपनी भावनाओं को अलाउ कर दिया यानी जो नैतिक मूल्य थे जो मेरी इमोशंस थी उनको मैंने कंट्रोल कर लिया और तुमको ऐसा करने दिया यहाँ मिलने दिया तुमको। ही ओपन्स the drawer वो तो वो अपना दराज खोलता है and produces from it a tract और उसमें से एक छोटी सी किताब निकालता है। जस्ट टेक this ये लो। प्योरिटी इन द होम तो उसका टाइटल है उस छोटी सी किताब का कि जो शुद्धता है वो घर में होनी चाहिए। प्योरिटी इन the home यानी घर की पवित्रता। It's a well written thing ये बहुत अच्छे से लिखी हुई चीज़ है। मतलब कोक्सन उसको ये छोटी सी किताब दे रहा है जिससे कि वो अपने घर की पवित्रता को बनाए रखे। यानी कि ये मॉरल वैल्यूज़ पर लिखी हुई एक किताब है। और कोक्सन ये बात महसूस कर रहा है कि एक ऐसी महिला जिसके जो मैरिड है और जिसके दो बच्चे हैं और उसके साथ अभी अभी उसने पकड़ा है फाल्डर को, ये दोनों गले मिल रहे थे और जो भी है तो उस अवस्था में जब कोक्सन ने उसको पकड़ा है तो उसको महसूस हो गया कि ये सही रास्ते पर नहीं जा रहा है। भाई ये तो अनैतिक है किसी दूसरे की पत्नी के साथ इस तरीके से संबंध रखना। <coughs> तो ये तो किसी भी समाज में जो कि नैतिक मूल्यों को मानता हो उसमें गलत है। तो कोक्सन इसीलिए उसको ये किताब दे रहे हैं, purity in the home. Falder taking it with a peculiar expression. Falder उसको अपने हाथ में लेता है बड़े विचित्र से एक्सप्रेशन के साथ, अभिव्यक्ति के साथ। Thank you sir, शुक्रिया श्रीमान जी। कोक्सन, एंड लुक here, और देखो Falder, before mister Walter comes, इससे पहले कि मिस्टर वाल्टर आए, have you finished up that cataloguing, क्या तुमने वो कैटलॉगिंग यानी कैटलॉग का मतलब है सूचीबद्ध करना चीज़ों को, आर्टिकल्स की लिस्ट बनाना, तो वो काम ख़त्म कर दिया। Davis had in hand before he left, जो कि डेविस के हाथ में था जब वो गया था उसके जाने से पहले। Falder, I shall have done with it tomorrow, मैं उसको कल कर लूँगा। और आज देखिए भागने का प्लान है और कह रहा है कि मैं कल कर लूँगा। सर फॉर गुड यानी हमेशा के लिए, मतलब हमेशा के लिए तो कुछ और ही करने वाला है। Coxon, it's over a week since Davis went, जब से डेविस गया है तब से एक सप्ताह निकल गया। Now it won't do Falder, Falder अब ये नहीं चलेगा। You are neglecting your work, तुम अपने काम की लापरवाही कर रहे हो। फॉर प्राइवेट लाइफ, व्यक्तिगत जिंदगी के लिए। I shan't mention about the party having called, मैं मतलब किसी को ये तो नहीं बताऊंगा, I shall not mention यानी मैं किसी से जिक्र नहीं करूंगा, इसके बारे में नहीं बताऊंगा। अबाउट the party यानी अभी जो लड़की महिला तुमसे मिलने आई थी, हैविंग कॉल्ड माने जो मिलने आई थी, बट लेकिन। Falder passing into his room, अपने कमरे में जाते हुए, thank you sir, शुक्रिया श्रीमान जी। Coxon stares at the door, Coxon उस दरवाजे को घूरते हैं, through which Falder has gone out, जिसमें से होकर फाल्डर अभी गया है। Then shakes his head, फिर अपना सिर हिलाते हैं। And it just settling down to write. When Falder Howe, when Walter Howe comes in through the outer office, वो लिखने ही बैठते हैं कोक्सन, तभी वाल्टर how office से होकर अंदर आते हैं। He is a refined looking man, वो एक संभ्रांत दिखने वाले व्यक्ति हैं। ऑफ थर्टी फाइव, पैंतीस साल की इनकी उम्र है।
With a pleasant almost apologetic voice और उनकी जो आवाज़ है बड़ी खुशनुमा है और अपोलोजेटिक जिसमें कि एक माफ़ करने वाला या विनम्रता होती है है ना अपोलोजेटिक वॉइस जिसमें बड़ी पोलाइटनेस होती है तो उस तरीके की आवाज़ है। Walter good morning Coxon Coxon morning mister Walter Walter my father here क्या मेरे पिता यहाँ आए? Coxon always with a certain patronage as to a young man who might be doing better तो कोक्सन की जो लहजा होता है ऑलवेज माने हमेशा विद अ सर्टेन पैट्रोनेज एक पैट्रोनेज क्या होता है? पैतृक भावना होती है पेरेंटल स्पिरिट होती है। तो वैसी भावना उनकी होती है as to a young man एक ऐसे युवक की प्रति who might be doing better जो कि भविष्य में अच्छा कर सकता है। Mister James has been here since eleven o'clock तो मिस्टर जेम्स यानी कि आपके पिताजी यहाँ यहीं पर हैं ग्यारह बजे से हैं लगभग। तो वॉल्टर कहता है I have been in to see the pictures at the Guildhall तो मैं तो गिल्ड हॉल में तस्वीरें देखने गया था। कोक्सन लुकिंग एट हिम उसकी तरफ़ देखते हुए as though this were exactly what was to be expected जैसे कि इसी बात की उम्मीद रही हो सुनने की। Have you now yes अच्छा अच्छा आप गिल्ड हॉल गए थे अच्छा अच्छा। This lease of boulders ये जो लीज माने पट्टा होता है ऑफ़ बोल्डर्स यानी कागजात दिखा रहा है। मैंने आपको अभी बताया था ना कि uh, इन लोगों का जो मुख्य काम होता है कन्वेयंसिंग का होता है। तो उसमें एक हाथ से दूसरे हाथ को ट्रांसफ़र होती हैं प्रॉपर्टीज़ पट्टे यानी वसीयतें बनती हैं या फिर जो करार होते हैं, जैसे कोई किसी मकान मालिक ने अपना घर लंबे समय के लिए किराए पर दिया, बैंक को उठा दिया या फिर किसी हॉस्पिटल को उठा दिया किराए पर तो उसके लिए लीज बनते हैं, यानी पट्टेदारी के कागजात बनते हैं। तो वही वो दिखा है this lease of boulders ये जो पट्टा है बोल्डर्स का am I send it to counsel क्या मैं इसको काउंसिल के पास uh, यानी वकील के पास भेज दूँ क्या? Walter what does my father say अच्छा मेरे पिताजी का क्या कहना है? कोक्सन हैवंट बॉदर्ड हिम अभी मतलब मैंने उन, उनको परेशान नहीं किया है मतलब उनसे बात नहीं किया इस विषय में। Walter well we can't be too careful ठीक है हम बहुत ज़्यादा सतर्क तो नहीं रह सकते। Coxon it's such a little thing अरे इसमें इतना सतर्क रहने की क्या बात है? छोटी सी चीज़ है हार्डली वर्थ the fees मुश्किल से ही ये मतलब जितनी फ़ीस है हमारी उसके लायक है ये। I thought you do it yourself मैंने सोचा कि इस काम को तो आप ही कर लोगे, आपके पिताजी को क्यों परेशान किया जाए। वाल्टर सेंड it please ठीक है तो भेज दो इसको। I don't want the responsibility मैं कोई ज़िम्मेदारी नहीं लेना चाहता।
Coxon with an indescribable air of compassion. Indescribable, describe माने वर्णन करना होता है और डेस्क्राइबेबल जिसका वर्णन किया जा सके, इनडेस्क्राइबेबल जिसका वर्णन ना किया जा सके, तो अवर्णनीय बोला जाता है इसको। uh, तो एक अवर्णनीय एयर का मतलब यहाँ हवा नहीं होता, हाव भाव होता है, जेस्चर होता है, एक्सप्रेशन होता है। और कंपैशन माने दया या करुणा होती है, तो दया करुणा के एक अवर्णनीय भाव के साथ, just as you like this, मतलब जैसा आप पसंद करें, ठीक जैसा आप चाहें। This right of way case, ये <coughs> एक और केस है। राइट ऑफ वे मतलब कि रास्ते का हक, uh, वो केस है। We have got them on the deeds, हमने मतलब uh, उनसे डीड्स तैयार करा लिए हैं, मतलब इसको डीड पर ले लिया है, इनसे करार कर लिया है। वाल्टर, I know, मुझे पता है, but the intention was obviously to exclude that bit of common ground. लेकिन जो इरादा था वो that was obviously, वो स्पष्ट रूप से टू एक्सक्लूड माने छोड़ने का था, that bit वो जो टुकड़ा था ऑफ कॉमन ग्राउंड यानी सामान्य लोगों की जमीन का, तो जो सामान्य रास्ता था, आम रास्ता था, वो खाली छोड़ने का इरादा था। Coxon, we needn't worry about that, हमें उसके बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। We are the right side of the law, हम कानून के सही पक्ष में हैं। यानी एक तो रॉन्ग साइड होती है जहाँ व्यक्ति दोषी होता है, और दूसरा राइट साइड होती है जहाँ व्यक्ति निर्दोष होता है, तो हम राइट साइड में हैं। Walter, I don't like it, मुझे ये पसंद नहीं है। Coxon with an indulgent smile, एक कोमल सी मुस्कान के साथ, we shan't want to set ourselves up against the law, अब हम अपने आप को कानून के खिलाफ तो नहीं रखना चाहेंगे, है ना, अगेंस्ट the law कानून के खिलाफ। Your father wouldn't waste his time doing that, आपके पिताजी ये करने में अपना समय बर्बाद नहीं करेंगे। ये यानी ये लोग कानून के हिसाब से चलते हैं, गैर कानूनी काम नहीं करते हैं। एज he speaks, जब वो बोलता है, जेम्स how comes in, तो जेम्स how भी जो कि इनके पिताजी हैं वाल्टर how के, वो भी अंदर आ जाते हैं। From the partner's room, partner के कमरे से। He is a shortest man, तो इनका जिक्र तो पहले भी हो चुका है कि वो एक छोटे, अच्छा इनका अभी कहाँ हुआ है, अभी तो परिचय ही हो रहा है इनसे। तो वो एक छोटे से व्यक्ति हैं, पहले परिचय जो हुआ था हमारा कोक्सन से हुआ था। छोटे से व्यक्ति हैं विद वाइट साइड विस्कर्स, तो उनके जो साइड विस्कर्स यानी जो गलमुच्छे हैं वो सफ़ेद हैं, बुजुर्ग हैं तो सफ़ेद रंग के ही होंगे। प्लेंटीफुल ग्रे हेयर, और काफ़ी उनके भूरे बाल हैं। श्रूड आइज, आंखें बड़ी तीखी हैं, शार्प हैं। बुजुर्गों की आंखें हो ही जाती हैं क्योंकि एक्सपीरियंस होता है उनको, तो शार्प आंखें हैं, वो जल्दी पहचान लेते हैं लोगों की, जो शातिर लोगों को या कल्प्रिट्स को, अपराधियों को जल्दी पहचानते हैं। एंड गोल्ड पिंसनेज, और मतलब जो सुनहरी रंग का उनका पिंसनेज या चश्मे के लिए आया, तो जो उनका चश्मा है वो सुनहरी है।
James, morning Walter. Walter, how are you father? आप कैसे हैं पिताजी? Coxon looking down his nose, यानी अपनी नाक के नीचे की तरफ देखते हुए, एट द पेपर्स, कागज़ों को, इन हिज हैंड, जो उनके हाथ में है, एज दो, जैसे कि डेप्रिकेटिंग देयर साइज, उनकी डेप्रिकेट का मतलब होता है अंडर वैल्यू, तो उनके जो साइज़ है उनका, उसको वो अंडर वैल्यू कर रहे हों, इस तरीके से देख रहे हैं। I will just take Boulter's lease in to young Falder to draft the instructions, यानी मैं ये जो बोल्डर की लीज का जो कागज़ है वो मैं फाल्डर के पास ले जा रहा हूँ टू ड्राफ्ट द इंस्ट्रक्शंस, यानी कि वो इंस्ट्रक्शन जो निर्देश हैं उनको ड्राफ्ट कर दे, तैयार कर दे। He goes out into Falder's room, और ये कहता हुआ वो फाल्डर के कमरे में चला जाता है। Walter, about that right of way case, वो उस केस का क्या हुआ, राइट ऑफ वे जो uh, रास्ते का हक वाला जो मामला था उसका क्या हुआ? James, oh well we must go there, हाँ हाँ बिल्कुल, हाँ हमें वहाँ जाना चाहिए। I thought, मैंने सोचा था, you told me yesterday कि आपने मुझे शायद कल बताया था, the firm's balance was over four hundred, कि इस फर्म का जो बैलेंस है वो चार सौ के आसपास है। वाल्टर, सो इट इज़, हाँ बिल्कुल है। James holding out the passbook on his son, to his son, passbook अपने बेटे को दिखाते हुए, पकड़ाते हुए। Three five one, no recent cheques, ये थ्री फाइव वन और अभी हाल ही में कोई चेक यहाँ से नहीं निकाला गया है। Just get me out the cheque book, ज़रा मुझे चेक बुक निकाल के दो। Walter goes to a cupboard, Walter एक अलमारी की तरफ जाता है, अनलॉक्स द ड्रॉर, ड्रॉर का ताला खोलता है, एंड प्रोड्यूसेस अ चेक, और चेक देता है। James, tick the pounds in the counter foils, अच्छा जो काउंटर फॉइल होती हैं उनमें वो तुम ज़रा टिक लगाते जाओ, यानी कितने कितने पाउंड के चेक कटे हैं उनमें टिक लगाते जाओ। तो एक तो फाइव पाउंड का कटा है, एक फिफ्टी फोर पाउंड का कटा है, एक सेवन का है, एक फाइव का है, और ट्वेंटी एट का है, ट्वेंटी का है, नाइन्टी का है, इलेवन का है, फिफ्टी टू का है, सेवेंटी वन का है। टैली, अच्छा मिला लिया भाई, तो ये ठीक है। वाल्टर नोडिंग, वाल्टर सिर हिलाते हुए, कांट अंडरस्टैंड, ये समझ में नहीं आ रहा है। Made sure it was over four hundred, ये पक्का कर लो कि ये चार सौ से ऊपर का है। James, give me the cheque book, अच्छा मुझे चेक बुक दो। He takes the cheque book and cones the counter foils, वो चेक बुक लेता है और कोन्स का मतलब होता है एग्जामिन केयरफुली, ध्यान से अच्छी तरह से चेक करना, जांचना। तो बड़े ध्यान से जांचते हुए, व्हाट्स दिस नाइन्टी, ये क्या है नब्बे? वाल्टर, who Drew it, ये किसने ड्रॉ किया, ये जो नब्बे पाउंड का चेक है ये किसने ड्रॉ किया, ये पैसा किसने निकाला? जेम्स, यू, तुमने।
Walter taking the cheque book cheque book को लेते हुए। जुलाई सेवेंथ अच्छा ये सात जुलाई का है। That's the day I went down to look over the Trenton estate अब सात जुलाई को तो मैं ट्रेंटन एस्टेट देखने गया था। लास्ट फ्राइडे वीक वो पिछले फ्राइडे की बात है, पिछले हफ़्ते, शुक्रवार की बात है। I came back on the Tuesday और मैं वहाँ से वापस मंगलवार को आया था। You remember ये तो आपको याद है। बट लुक here लेकिन ये देखो फादर it was nine ये नौ पाउंड का चेक था। I drew a cheque for यानी मैंने जो चेक ड्रॉ किया है वो तो नौ पाउंड का था। Five guineas to Smithers and my expenses इसमें से पाँच गिनी तो स्मिथर्स के लिए थी और बाकी uh, मेरे खर्चे के लिए था। It just covered all but a half crown और वो सारा खर्च भी हो गया, बस उसमें से आधा क्राउन बचा है। जेम्स ग्रेवली, जेम्स बड़ी गंभीरता से let's look at that ninety cheque जरा देखें तो इस नब्बे पाउंड के चेक को। He sorts the cheque out from the bundle वो उस बंडल में से उस चेक को बाहर निकालता है in the pocket of the passbook जो कि पासबुक की पॉकेट में रखे हुए हैं सारे। सीम्स ऑल राइट लगता तो ठीक है। There is no nine here यहाँ तो कोई नाइन नहीं है। This is bad ये गलत है। Who cash that nine pound cheque वो नौ पाउंड का चेक किसने कैश किया था? वाल्टर पजल्ड एंड स्पाइन अब वाल्टर थोड़ा सा परेशान हो जाता है और स्पाइन का मतलब ग्रीव्ड थोड़ा सा दुखी भी हो जाता है। Let's see देखते हैं। I was finishing Mrs Reddy's will मैं तो मिसेस रेडी की वसीयत ख़त्म कर रहा था। ओनली जस्ट हैड टाइम केवल इतना ही वक्त था बस मेरे पास। Yes I gave it to Coxon मैंने तो ये वो <clears throat> check कोक्सन को दे दिया था। याद आ गया। James look at that T Y that yours अच्छा जरा नाइन के पीछे जो टी वाई लिखा है, नाइन्टी के लिए N I N E T Y ये होता है। अब ये जरा टी वाई को देखो, क्या ये टी वाई तुम्हारा है? वाल्टर आफ्टर कंसिडरेशन वाल्टर थोड़ा ध्यान से देखने के बाद my Y is curl back a little मेरी जो वाई होती है वो थोड़ी सी कर्ल हो जाती है, यानी वो घुमावदार हो जाती है। This doesn't ये तो नहीं है। अब James as Coxon re enters from Falder's room जब कोक्सन फाल्डर के कमरे से वापस आता है <clears throat> we must ask him चलो उससे पूछते हैं। Just come here and carry your mind back a bit Coxon अच्छा जरा यहाँ आओ and carry your mind back और थोड़ा सा याद करो, अपने दिमाग को थोड़ा पीछे ले जाओ Coxon. Do you remember cashing a cheque for Mister Walter last Friday week क्या तुम्हें याद है कि तुमने पिछले सप्ताह शुक्रवार को मिस्टर वाल्टर के लिए एक चेक बुनाया था?
The day he went to Trenton वो, वो उस दिन जब वो ट्रेंटन गया था। Coxon yes yes ninety pound nine pounds हाँ वो नौ पाउंड का चेक था ना। जेम्स लुक एट this अब जरा यहाँ देखो तुम। हैंडिंग हिम the cheque उसको चेक देते हुए कोक्सन नो नाइन पाउंड्स अरे नहीं, वो तो नाइन पाउंड्स वाला चेक था। My lunch was just coming in अब मेरा लंच आने ही वाला था उस वक्त जब नाइन पाउंड का चेक मुझे दिया गया था। And of course I like it hot और देखिए, मुझे तो अपना लंच गरम गरम खाना पसंद है। I gave the cheque to Davis मैंने वो चेक डेविस को दे दिया था to run round to the bank कि भाई दौड़ के जा और बैंक चला जा, ये चेक को भुना ला। He brought it back वो वापस लाया था पैसे। ऑल नोट्स सारे नोट थे। You remember तुम्हें याद है ना mister Walter you wanted some silver तुम्हें कुछ सिक्कों की ज़रूरत थी टू पे your cab क्योंकि तुम्हें अपनी टैक्सी का कैब का भाड़ा देना था। With a certain contemptuous passion थोड़ी सी घृणात्मक सहानुभूति के साथ। Here let me सी अच्छा लाओ जरा मुझे देखने दो। You have got the wrong cheque अरे भैया, आपने ये गलत चेक निकाल लिया। ये वाला चेक थोड़ी था वो। He takes cheque book and passbook from Walter वो वाल्टर के हाथ से पासबुक और चेकबुक ले लेता है कि भैया, ये तुमने नाइन्टी का चेक क्यों निकाल रखा है? नौ पाउंड वाला चेक निकालो ना। वाल्टर एफ्रेड नॉट अच्छा ये यहाँ पर एफ्रेड माने वैसे तो डरना होता है। तो एफ्रेड का मतलब यहाँ एक सिंपल सा ये भी है कि I think not क्योंकि उसने पहले ये कहा कि तुमने गलत वाला चेक निकाल लिया है, कोक्सन ने बोला था। तो यहाँ वाल्टर का कहने का मतलब ये हो सकता है कि आ, ये जो चेक है वो सही चेक है। I am afraid this is the right cheque. और फिर या फिर ये भी हो सकता है कि भैया तुम्हें डर नहीं लग रहा क्या कोक्सन, ये भी हो सकता है। लेकिन ज़्यादा सही यही है कि मैं मुझे लग रहा है कि ये चेक गलत नहीं है, सही है। Coxon having seen for himself, खुद देखने के बाद, it's funny, ये बड़ी अजीब बात है। James, you gave it to Davis, अच्छा तुमने वो चेक डेविस को दे दिया। And Davis sailed for Australia on Monday, और डेविस मंडे को ऑस्ट्रेलिया चला गया। लुक्स ब्लैक, कुछ काला दिखता है, दाल में कुछ काला दिखता है। Coxon Coxon puzzled and upset, अब कोक्सन भी थोड़ा सा परेशान हो गया। Why this should be a felony, अरे ये तो फेलनी हुई, फेलनी मतलब फोर्जरी हुई या फिर ट्रेचरी हुई है ना, गद्दारी हुई ये तो बड़ी। No no there some mistake, नहीं मुझे लग रहा है कुछ गलती है। जेम्स I hope so, हाँ मैं मुझे भी ऐसा ही लगता है कि मुझे उम्मीद है कि ये गलती ही होनी चाहिए, ऐसी कोई गद्दारी हमारे साथ ना होनी चाहिए, धोखेबाजी।
Coxon there's never been anything of that sort यानी कभी नहीं हुई। That sort माने इस प्रकार की कोई बात इन द ऑफ़िस ऑफ़िस में the twenty nine years I have been here यानी पिछले उनतीस सालों से मैं यहाँ हूँ और तब से ऐसी कोई बात इस ऑफ़िस में तो नहीं हुई। James looking at cheque and counterfoil अब जेम्स चेक और काउंटर फॉइल को देखते हुए this is a very clever bit of work ये बड़ी चालाकी से किया गया काम है। अ वार्निंग टू you ये तुम्हारे लिए चेतावनी है नॉट टू लीव स्पेस कि तुम खाली जगह मत छोड़ा करो आफ्टर your figures अपनी फिगर्स के बाद वाल्टर तुम खाली जगह छोड़ देते हो तो अपने बेटे को समझा रहे हैं। अभी क्या होता है, जैसे हम चेक कोई फाड़ते हैं अपने तो उसके सामने जैसे हमने नाइन लिखा तो नाइन के आगे एक लाइन खींच देते हैं जिससे कोई हमारी नाइन को नाइन्टी ना बना ले, है ना। तो इसलिए बैंक ने भी कह रखा है कि आप लाइन ज़रूर खींच दें। अब तो बहुत सारी फोर्जरी होने लगी हैं, अब तो ऑनलाइन आपके अकाउंट से कैश निकल जाता है, तो अब तो कहने ही क्या। तो वो कह रहा है कि अपने जगह मत छोड़ा करो वाल्टर। वाल्टर वेक्स्ड, वो परेशान होकर कहता है यस हाँ I know, मुझे मैं मालूम है। I was in such a tearing hurry, मैं बहुत ज़्यादा जल्दी में था। टीयरिंग हरी मतलब एक्सट्रीम हरी में था। That afternoon, उस शाम को मैं बहुत ज़्यादा जल्दी में था। कोक्सन सडनली, कोक्सन अचानक से, दिस हैज़ अपसेट मी, इसने मुझे परेशान कर दिया है। Jameson, the counterfoil altered too, अब देखो ना सिर्फ चेक ही नहीं बदला है बल्कि काउंटर फॉइल में भी फोर्जरी की है, वहां भी 90 कर दिया है। Very deliberate piece of swindling, ये तो बड़ा डेलिबरेटिंग माने इंटेंशनल, जानबूझकर सोच समझकर की हुई साजिश है ये तो। पीस ऑफ स्विंडलिंग मतलब वही साजिश या फिर धोखेबाजी। What was Davis ship, अच्छा डेविस की शिप का जो जिस जहाज से गया है वो ऑस्ट्रेलिया, उसका नाम क्या था? वाल्टर, सिटी ऑफ रंगून, उस जहाज का नाम है city of Rangoon. James, we ought to wire, हमें तार कर देना चाहिए, and have him arrested at Naples, और नेपल्स में ही उसको गिरफ्तार करवा देना चाहिए। He can't be there yet, अभी वो वहां नहीं पहुंचा होगा। Coxon, his poor young wife, अब कोक्सन कह रहा है अरे भैया उसकी पत्नी बेचारी मतलब बड़ी युवा पत्नी है और उसका पति जेल चला जाएगा तो थोड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी ना, तो उसे थोड़ी सी दया आ रही है बेचारी उसकी पत्नी। I like the young man, मुझे मुझे वो युवक पसंद है Davis. Dear oh dear in this office, अरे भैया इस ऑफिस में, इस ऑफिस में ऐसा हुआ। Walter, shall I go to the bank and ask the cashier, तो वाल्टर कह रहा है कि क्या मैं बैंक जाऊं और कैशियर से पूछूं।
जेम्स ग्रिमली, जेम्स गंभीरता से, ब्रिंग हिम राउंड here, उसको यहाँ लेके आओ, and ring up Scotland Yard, और स्कॉटलैंड यार्ड को फ़ोन कर दो। ये ब्रिटेन की खुफिया पुलिस का मुख्यालय है, police headquarters of England, Scotland Yard. तो वाल्टर, रियली, वास्तव में, he goes out through the outer office, वो आउटर ऑफिस से होके बाहर जाता है। James paces the room, James कमरे में टहलता है। He stops and looks at Coxon, वो टहलना रोकता है और कोक्सन को देखता है। Who is disconsolately rubbing the knees of his trousers, जो कि बड़ी बेचैनी से अपने पाजामे के घुटने रगड़ रहा है। जेम्स, वेल कोक्सन, ठीक है Coxon, there is something in character, के चरित्र भी कुछ मायने रखता है, इजंट there, क्या नहीं है? Coxon looking at him over his spectacles, अपने चश्मे के ऊपर से उनको देखते हुए, I don't quite take you sir, आपकी बात मेरी बिल्कुल समझ में नहीं आई श्रीमान जी। James, you your story would round the then to anyone who didn't know you. अब ये थोड़ा सा यहाँ पे या तो थोड़ा सा मिसप्रिंट है कि ये तुम्हारी जो कहानी है वो किसी को भी उस पर यकीन नहीं होगा जो तुम्हें ना जानता हो। कोक्सन, यस, ही लाफ्स, वो हंसता है, यानी तुमने जो अभी कहानी सुनाई है कि मेरा तो लंच आने वाला था और इसलिए मैंने अपना, मैंने वो जो चेक था वो डेविस को दे दिया, डेविस ने वो भुनाया उसने, तो तुम्हें जानते हैं इसलिए तुम्हारी इस कहानी पर विश्वास कर लिया है ना, अगर तुम्हें जो तुम्हें ना जानता हो वो तुम्हारी इस कहानी पर विश्वास नहीं करेगा, ये कहना चाहता है वो। तो कोक्सन, यस, ही लाफ्स, वो हंसता है। Then with with sudden gravity, फिर अचानक से गंभीर हो जाता है। I am sorry for the young man, I feel it as if it was my own son mister James. तो मुझे उस युवक के लिए बड़ा दुख महसूस हो रहा है, यानी डेविस के लिए, अभी तो उन्हें पता ही नहीं ना कि आगे क्या होने वाला है। तो आ, मुझे मुझे वो अपने बेटे जैसा लगता था mister James. James, a nasty business, उसने बड़ा जघन्य अपराध किया है, बड़ी निंदनीय चाल उसने चली है। तो कोक्सन, it unsettles you, ये इससे आप डिस्टर्ब हो रहे हैं। All goes on regular and then a thing like this happens, shan't relish my lunch today. यानी इससे आप डिस्टर्ब हो जाते हैं, अगर ऐसा कुछ हो जाता है तो सब कुछ डिस्टर्ब हो जाता है। ऑल गोज ऑन रेगुलर, सब कुछ अच्छा खासा चल रहा है, and then a thing just like this happens, और फिर अचानक से ऐसा कुछ हो जाता है। अब ऐसे में खाने में भी स्वाद नहीं आता। शैंट रेलिश माने मुझे स्वाद नहीं आएगा, माई लंच, अपने लंच में, टुडे आज। James, as bad as that Coxon, क्या मतलब ये इतना ही बुरा लग रहा है वास्तव में जैसा तुम बता रहे हो। Coxon, it makes you think confidentially he must have had tempered, यानी क्या आप इससे व्यक्ति सोचने को बाध्य हो जाता है गोपनीय रूप से और he must have had tempered उसने किया होगा। अच्छा टेम्पर्ड नहीं। He must have had temptation अच्छा उसको कुछ लालच आ गया होगा। टेम्पटेशन माने लालच होता है तो उसको कुछ लालच आ गया होगा। जेम्स not so fast अभी इतनी जल्दबाजी नहीं we haven't convicted him yet अभी तक हमने उसको कन्विक्ट नहीं किया है मतलब कि एक्यूज नहीं किया है, उसके खिलाफ अभी मुकदमा नहीं किया है तो अभी नहीं कह सकते। Coxon I would sooner have lost a month salary than had this happen यानी इससे अच्छा मेरी एक महीने की सैलरी चली जाती, मैं तो वो ज़्यादा पसंद करता बजाय ऐसा होने के। ही ब्रूड्स वो सोचता रहता है James I hope that fellow will hurry up मुझे uh, आशा है कि that fellow यहाँ खजांची के लिए आया है बैंक कैशियर के लिए, कि वो जल्दी ही आएगा खजांची। Coxon keeping things pleasant for the cashier यानी चीज़ों को प्लीजेंट तरीके से रख रहा है, यानी व्यवस्थित कर रहा है फॉर the cashier cashier के आने के लिए। It is not fifty yards पचास यार्ड की दूरी भी नहीं है, पचास गज की दूरी भी नहीं है Mister James he won't be a minute यानी उसको आने में यहाँ एक मिनट भी नहीं लगेगा। James the idea of dishonesty about this office अब मुझे ये सोचना कि इस ऑफ़िस में बेईमानी it hits me hard ये मेरे दिल पर बड़ी चोट कर रहा है Coxon he goes towards the door of the partners room वो पार्टनर के कमरे के दरवाजे की तरफ़ जाता है। Sweedle entering quietly to Coxon in a low voice धीरे से घुसते हुए स्वीडल कोक्सन से कहता है धीमी आवाज़ में she is popped up again वो तो फिर से हाजिर हो गई, फिर से वो निकल आई sir. Something she forgot to say to Folder कुछ बात है जो वो फोल्डर से कहना भूल गई। Coxon roused from his abstraction अब वो एकदम से चौंक के उठता है अपनी जो एब्स्ट्रैक्शन मतलब अन्यमनस्कता जो थी एबसेंट माइंडेडनेस थी, जैसे हल्की सी नींद में चला गया हो, उससे एकदम से जगता है, कहता है इम्पॉसिबल असंभव सेंड हर अवे उसे वापस भेज दो। जेम्स व्हाट्स that अरे क्या बात है, क्या हुआ? कोक्सन नथिंग मिस्टर जेम्स अरे कुछ नहीं mister James a private matter वो एक व्यक्तिगत मामला है। Here I will come myself मैं खुद ही आऊँगा। He goes into the outer office as James passes into the partners room वो बाहर के ऑफ़िस में चला जाता है जब जेम्स पार्टनर्स रूम में जाता है। Now you really must not we can't have anybody just now अब तुम्हें नहीं आना चाहिए। आ, हम यहाँ इस वक्त बिल्कुल किसी को नहीं आने दे सकते हैं। Ruth not for a minute sir एक मिनट के लिए नहीं एक मिनट के लिए भी नहीं sir Coxon really really I can't have it नहीं नहीं बिल्कुल नहीं।
हाँ, ये नहीं हो सकता। If you want him, अगर तुम्हें उससे मिलना है, वेट अबाउट, तो इंतज़ार करो। He will be going out for his lunch directly, वो अभी तुरंत अपने लंच के लिए जाएगा। रूथ, यस सर, हाँ श्रीमान जी। Walter entering with the cashier, अब इस बीच वाल्टर अंदर प्रवेश करता है और उसके साथ कैशियर है। Passes Ruth as she leaves the outer office, वो रूथ के पास से होकर गुजरता है जब वो बाहर के ऑफिस से निकलता है। Coxon to the cashier, Coxon cashier से, who resembles a sedentary dragoon, जो कि रेजेम्बल माने मेल खाता है, जैसे एक कोई शांत उद्दंड व्यक्ति हो ऐसा वो दिखता है। Good morning to Walter, your father's in there, तुम्हारे पिताजी वहाँ पर हैं। Walter crossed and goes into the partner's room, Walter वहाँ से क्रॉस करके हुए पार्टनर के रूम में जाता है। Coxon, it's such a nasty unpleasant little matter, ये बड़ा नास्टी माने भद्दा सा, रेडिकुलस सा, अनप्लीजेंट मतलब थोड़ा सा ख़राब, तुच्छ प्रकार का मामला है mister Cowley. I am quite ashamed to have you to trouble you, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ कि आपको कष्ट देना पड़ा। Cowley, I remember the cheque quite well, मुझे चेक अच्छे से याद है। As if it were a liver, जैसे कि ये कोई सजीव चीज़ हो। सीम्ड इन परफेक्ट ऑर्डर, बिल्कुल परफेक्ट ऑर्डर में था, मतलब बिल्कुल सही सलामत लग रहा था, चेक में कोई गड़बड़ी नहीं दिख रही थी। कोक्सन, सिट डाउन, बैठ जाइए। वॉन्ट you, क्या आप नहीं बैठोगे? I am not a sensitive man but a thing like this about this place, मैं बहुत ज़्यादा संवेदनशील व्यक्ति तो नहीं हूँ, लेकिन ऐसी कोई बात यहाँ इस जगह पर होना, it's not nice, ये अच्छी बात नहीं है। I like people to be open and jolly together, मैं उन लोगों को पसंद करता हूँ कि जो खुले हुए हों और खुश मिजाज हों, यानी दबा छिपाकर कोई काम ना करें और खुश मिजाज हों। काउली, क्वाइट सो, हाँ ये बात तो है। Coxon, button holing him, button holing का मतलब आ, आप कह सकते हैं लुकिंग क्रिटिकली, थोड़ी मुआयना करते हुए उसका। And glancing towards the partner's room, glancing माने नज़र डालते हुए, टुवर्ड्स the partners room यानी पार्टनर्स के कमरे की तरफ उधर नज़र डालते हुए। Of course he is a young man, हाँ वो एक युवक है। I have told him about it before now, मैंने इसके बारे में उसको पहले बता दिया। तो ये जो यंग मैन किसके लिए आया है? वॉल्टर हाउ के लिए आया है कि वो एक युवक है और अपने चेक में ऐसी गलतियाँ कर देता है, स्पेस छोड़ देता है, जिसकी वजह से ऐसा हुआ। तो I have told him about it before now, इससे पहले भी मैंने इसके बारे में उसको बताया है। Leaving space after his figures, कि वो अपनी फिगर्स के बाद में जो संख्या लिखता है, रकम लिखता है अपने चेक में, उसके बाद स्पेस छोड़ देता है, जिसकी जैसे नाइन लिखा और स्पेस छोड़ दिया तभी तो टी वाई लगा लिया उसके आगे। But he will do it, लेकिन वो फिर भी ऐसी गलतियाँ करता है। Cowley, I should remember the person's face, मुझे उस व्यक्ति का चेहरा याद है। क्वाइट अ यूथ, एकदम युवा था वो चेहरा जो चेक भुनाने आया था। Coxon, I don't think we shall be able to show him to you, मुझे नहीं लगता कि उस व्यक्ति का चेहरा हम आपको दिखा पाएँगे, क्योंकि कोक्सन को अभी भी यकीन है कि डेविस ने ये काम किया है। As a matter of fact, यानी सत्य तो ये है, यानी तथ्य यही है कि हम उसका चेहरा आपको नहीं दिखा पाएँगे। James and Walter come have come back from partners room, तो ये दोनों बाप बेटे पार्टनर्स रूम से वापस आ गए हैं। James, good morning mister Cowley, you have seen my son and myself, आपने मेरे बेटे को और मुझे तो देखा ही है। You have mister Coxon and you have seen Sweedle, आपने मिस्टर कोक्सन को भी देख लिया है, स्वीडल को भी देख लिया है। My office boy जो हमारे ऑफिस में काम करता है, यानी हम लोगों में से तो किसी ने ये चेक भुनाया नहीं है, तो आप देख चुके हैं। It was none of us I take it, यानी हम में से तो कोई था नहीं। I take it यानी मेरा ऐसा मानना है, हम में से किसी ने चेक नहीं बनाया। The cashier shakes his head with a smile, अब इस बात को सुनकर कैशियर मुस्कुराते हुए अपना सिर हिलाता है कि हाँ बिल्कुल सही बात है, आप लोगों में से कोई नहीं था जो चेक भुनाने आया था। James, be so good as to sit here, तो भाई आप यहाँ बैठ जाइए। Coxon engage mister Cowley, Coxon जरा मिस्टर काउली से आप बात करो। इन कन्वर्सेशन यानी बातचीत में उनको लगा के रखो। Will you, क्या तुम ये करोगे? He goes towards Falder's room, और वो खुद फाल्डर के कमरे में जाते हैं। जेम्स, यानी कि इन लोगों के चेहरे तो दिखा दिया, वो फाल्डर का चेहरा और दिखाना चाहते हैं मिस्टर काउली को। तो Coxon, just a word mister James, थोड़ी एक बात सुनिए मिस्टर जेम्स। कोक्सन नहीं चाहते कि फाल्डर को इनके सामने लाया जाए मिस्टर काउली के सामने, तो इसलिए वो रोकना चाह रहे हैं। जेम्स, वेल हाँ बताओ क्या बात है। Coxon, you don't want to upset the young man in there, वहाँ बैठे हुए युवक को तो आप डिस्टर्ब नहीं करना चाहते ना, परेशान नहीं करना चाहते। Do you, क्या आप चाहते हैं, मतलब फोल्डर की तरफ कोक्सन का इशारा है। He is a nervous young feller, वो एक बड़ा नर्वस सा घबराया हुआ सा युवक है, उसको परेशान मत करो। James, this must be thoroughly cleared up, अरे कोक्सन ये चीज़ ना थॉरोली माने पूरी तरीके से, क्लियर्ड अप माने साफ हो जानी चाहिए, बात पूरी तरह साफ हो जानी चाहिए। अब फोल्डर को दिखाना भी ज़रूरी है। For the sake of Falder's name, यानी फोल्डर के नाम की खातिर ही मैं उसको दिखाना चाहता हूँ कि क्लियर हो जाएगी बात। To say nothing of yours, यानी तुम्हारे बारे में तो कुछ नहीं कह रहा, तुम तुम पर तो कोई शक कर ही नहीं रहा। <coughs> अब फोल्डर का नाम भी क्लियर हो जाए।
कोक्सन विद सम डिग्निटी थोड़े सेल्फ रेस्पेक्ट के साथ डिग्निटी या सेल्फ रेस्पेक्ट होता है, आत्मविश्वास के साथ कहते हैं। That will look after itself sir अरे भाई उसका नाम खुद ही वो अपना देख लेगा, छोड़िए ना उसको। He is been upset once this morning आज सुबह वो पहले ही एक बार डिस्टर्ब किया जा चुका है, परेशान किया जा चुका है। I don't want him startled again मैं नहीं चाहता कि फिर से उसको परेशान किया जाए। स्टार्टल्ड माने वैसे सरप्राइज्ड होता है, आश्चर्यचकित करना। James it's a matter of form यानी ये तो एक आप ये भी कह सकते हैं कि फॉर्मेलिटी है, ये तो मतलब एक औपचारिकता है, या फिर ये कह सकते हैं कि एटिकेट्स है, सद्व्यवहार है, वो भी कह सकते हैं, मैनर्स की बात है ये तो। But I can't stand upon niceness लेकिन मैं केवल अच्छाई पर ही निर्भर नहीं रह सकता over a thing like this ऐसी एक चीज़ के ऊपर। यानी ये मेरे यहाँ फोर्जरी हुई है मेरे ऑफिस में, नाइन पाउंड का चेक नाइन्टी पाउंड का करके बनाया गया है, तो किसी कोई व्यक्ति अच्छा है सिर्फ इसलिए उसको नहीं छोड़ा जा सकता है ना, उसके बारे में छानबीन ना की जाए, तो सिर्फ नाइसनेस अच्छाई मतलब काफ़ी नहीं है। टू सीरियस, तो ये जो मामला है बहुत ज़्यादा गंभीर है, इसलिए तुम मान जाओ। Just talk to Mister Cowley, तुम सिर्फ इतना करो कि मिस्टर काउली से बात करते रहो और मतलब मेरे बीच में मत पड़ो। He opens the door of Falder's room, और ये कहते हुए वो फाल्डर के कमरे का दरवाज़ा खोल देते हैं। James, bring in the papers in Boulter's lease will you Falder. तो अब ये कैसे कहें कि हम तुम्हें इसको दिखाना चाहते हैं, मिस्टर काउली को दिखाना चाहते हैं, है ना, कंफर्म करना चाहते हैं कि तुमने तो ये फोर्जरी नहीं की है। तो वो बहाने से बुलाते हैं, क्या कह के बुलाते हैं कि वो जो बोल्टर्स के लीज, जो बोल्टर्स का पट्टा था वो वाले कागज़ ज़रा लेके आओगे Falder. Coxon bursting into voice, अब कोक्सन थोड़ी ज़ोर ज़ोर से बोलते हैं, डू यू कीप डॉग्स, क्या आप कुत्ते पालते हैं? ये बात किससे कह रहे हैं कोक्सन? का, काउली से कह रहे हैं, कैशियर से। The cashier with his eyes fixed on the door, अब कैशियर की आंखें तो दरवाजे पर टिकी हुई हैं जिधर जेम्स गए हैं, यानी फाल्डर के जो दरवाज़ा है। डज नॉट आंसर, तो वो जवाब नहीं देता है इस सवाल का कि क्या आप कुत्ते पालते हैं, जो कोक्सन ने उसे पूछा। Coxon, you haven't such a thing as a bulldog pup, क्या आपके पास एक कुत्ता होगा क्या, कुत्ते का पिल्ला? बुलडॉग का, बुलडॉग एक ब्रीड है कुत्तों की और पप माने पिल्ला, तो आपके पास एक बुलडॉग का पिल्ला तो होगा नहीं। You could spare मी, जो आप मुझे दे सकें। स्पेयर माने जो एक्स्ट्रा होता है तो हम किसी को दे देते हैं ना, जैसे स्पेयर पार्ट्स होते हैं आपकी गाड़ी के, तो you could spare मी मतलब आपके पास एक्स्ट्रा हो बुलडॉग का पिल्ला तो आप मुझे दे दें, क्या ऐसा है आपके पास? I suppose, मुझे लगता है।
At the look on the cashier's face अब इस बीच क्या होता है? कैशियर के चेहरे का लुक बदल जाता है, उसका हाव भाव बदल जाता है। तो उस जब कैशियर के चेहरे का हाव भाव देखते हैं ना कोक्सन तो his jaw drops अब उनका मुँह खुल जाता है। जॉ माने जबड़ा होता है तो नीचे का जबड़ा नीचे की ओर गिरेगा मतलब कि मुँह खुल जाएगा। तो उस लुक को देखकर उस, उनका जबड़ा <coughs> ड्रॉप कर जाता, गिर जाता है, यानी मुँह खुल जाता है। He turns to see Falder अब वो मुड़ता है फाल्डर को देखने के लिए स्टैंडिंग इन the doorway जो कि दरवाजे में खड़ा है। With his eyes fixed on Cowley और फाल्डर की जो आँखें हैं, वो काउली पर टिकी हुई हैं। यानी फाल्डर ने काउली को पहचान लिया और काउली ने फाल्डर को पहचान लिया और बात पूरी मतलब आ गई। शक, वो शक हो गया काउली को और वो भी शक पका गया, देख गया दिख गया उसको, पहचान लिया। Like the eyes of a rabbit fastened on a snake जैसे कि एक खरगोश की आँखें एक सांप के ऊपर टिकी हुई हों, ऐसे एक दूसरे पे आँखें टिकी हुई हैं। Falder advancing with papers Falder कागजात को <coughs> लेकर आगे आता है। Here they are sir ये लीजिए श्रीमान जी, ये रहे कागजात। जेम्स टेकिंग देम जेम्स कागज़ों को लेते हुए thank you ठीक है। उनका मकसद यहाँ कागज़ों को लेना थोड़ा ही था, फाल्डर का चेहरा दिखाना था काउली को। Falder do you want me sir क्या आप चाहते हैं मुझे और मतलब रोकना चाहते हैं यहाँ पर? जेम्स नो thanks नहीं नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है। Falder turns and goes back into his own room अब फाल्डर मुड़ता है और अपने कमरे में चला जाता है। As he shuts the door जैसे ही वो दरवाज़ा बंद करता है James gives the cashier an interrogative look तो जेम्स कैशियर की तरफ़ एक इंटरोगेटिव माने सवाल से भरी हुई, है ना, प्रश्न से भरी हुई नज़र डालते हैं। यानी ये पूछने के लिए क्या यही वो व्यक्ति है जिसने कैश चेक बुनाया था? एंड the cashier nods और जो कैशियर है वो सिर हिलाता है। नॉट्स का मतलब हाँ में सिर हिलाता है, ऊपर नीचे। तो वो नॉट करता है। जेम्स श्योर पक्का। This isn't as we suspected यानी हमने जो शक किया था वैसा ये नहीं है, क्योंकि ये लोग तो डेविस पर शक कर रहे थे और ये जो काउली है ये तो फाल्डर को देख के सिर हिला रहा है कि हाँ यही वो व्यक्ति था। काउली क्वाइट मुझे पक्का यकीन है। ही न्यू मी वो मुझे जान गया है। I suppose he can't slip out of that room मुझे लगता है कि कहीं वो उस रूम से निकलकर भाग न जाए। स्लिप आउट माने चुपके से निकल ना जाए। कोक्सन ग्लूमीली <coughs> कोक्सन गंभीरता से। There only the window वही उधर निकलने का, भागने का रास्ता नहीं है, वहाँ केवल खिड़की है। And a whole floor और केवल फर्श है तो फर्श में नहीं समा जाएगा, खिड़की से नहीं कूद जाएगा। एंड अ बेसमेंट, और एक तहखाना है, तहखाने में कहाँ भागेगा। The door of Falder's room is quietly opened. Falder के कमरे का जो दरवाज़ा है वो चुपचाप से खोला जाता है। And Falder with his hat in his hand, और फाल्डर का जो टोप है उसके हाथ में है। Moves towards the door of the outer office, वो अपना हैट हाथ में लेकर आउटर ऑफिस के दरवाजे की ओर मुड़ता है। जेम्स क्वाइटली, जेम्स शांति से, where are you going Falder, कहाँ जा रहे हो Falder? Falder, to have my lunch sir, मैं अपना लंच लेने जा रहा हूँ sir. James, wait a few minutes, कुछ मिनट रुको। वुड you, क्या तुम रुकोगे? बेचारे को लंच भी नहीं करने दे रहे, देख रहे हो अब क्या होने वाला बेचारा। देखिए तो आप खुद ही देखिए। I want to speak to you about this lease, इस पट्टे के बारे में ज़रा तुमसे कुछ बातचीत करनी है, कुछ मिनट रुक जाओ। फाल्डर, यस सर, ठीक है श्रीमान जी। He goes back into his room, वो अपने कमरे में वापस चला जाता है। Cowley, if I am wanted, अगर मेरी ज़रूरत पड़ी, I can swear, तो मैं कसम खाकर कह सकता हूँ, this is the young man, कि यही वो नवयुवक है, who cashed the cheque, जिसने चेक भुनाया था। It was the last cheque, ये अंतिम चेक था, आई हैंडल्ड that morning, उस सुबह जो मैंने जिसका, जिसको भुगतान किया था, बिफोर my lunch, अपने लंच से पहले। दुष्ट की देखिए <laughs> खैर वो हम क्यों उसको दोष दें, लेकिन उसकी मेमोरी बड़ी शार्प है। तो लंच से पहले मैं उस दिन, अब देखिए काफ़ी समय बीत गया है, लेकिन फिर भी उसकी मेमोरी कितनी शार्प है, उसे अच्छे से याद है कि लंच से पहले आखिरी चेक था जो मैंने, जिसका भुगतान किया था। These are the numbers of the notes, और देखो नोटों के नंबर भी उसे याद हैं। He has, he puts a slip of paper on the table, तो एक पर्ची रखता है कागज़ की मेज पर। Then brushing his hat round, फिर अपने uh, जो हैट है उसको झाड़ते हुए, साफ करते हुए, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, तो good morning mister Cowley. Cowley to Coxon, good morning Coxon with stupefaction, मतलब थोड़ा भौचक्का सा होकर गुड मॉर्निंग, ठीक है, मतलब अब इन लोगों का जाने का तैयारी हो रही है। The cashier goes out through the outer office, अब इतनी सारी प्रूफ देकर ये तो चला जाता है कैशियर आउटर ऑफिस से। Coxon sits down in his chair, Coxon अपनी कुर्सी पर बैठ जाते हैं, as though it were the only place, जैसे कि ये ही एकमात्र जगह हो, लेफ्ट जो कि बची हुई है, इन the मोरास, मोरास दलदल को बोलते हैं, तो इस दलदल में ऑफ his feelings, जो उनकी भावनाओं का दलदल है, उसमें बस यही एक जगह हो जो कि उनके बैठने के लिए बची हो, ऐसे धम्म से बैठ जाते हैं।
Walter, what are you going to do, आप क्या करने जा रहे हैं? अब वाल्टर जो लड़का है वो अपने पिताजी से पूछ रहा है। जेम्स, have him in, यानी उसको अंदर बुलाओ। Give me the cheque and counterfoil, मुझे ज़रा चेक दो और काउंटर फॉइल दो। कोक्सन, I don't understand, मेरी समझ में नहीं आया। I thought young Davis, मुझे लगा था कि ये डेविस ने किया है। जेम्स, we shall see, हम देखते हैं। वाल्टर, वन मोमेंट फादर, एक मिनट रुकिए पिताजी। Have you thought it out, क्या आपने इस पर सोच लिया है? जेम्स, कॉल हिम इन, बुलाओ उसको अंदर। Coxon, rising with difficulty and opening Falder's door hoarsely, तो कोक्सन अपने उठते हैं कठिनाई से और फाल्डर के दरवाजे, फाल्डर का जो दरवाज़ा है उसको खोलते हैं। होर्सली मतलब कर्कश स्वर में खड़खड़ करता है दरवाज़ा। Step in here a minute, अच्छा एक मिनट के लिए इधर आओगे। फाल्डर कम्स इन, फाल्डर अंदर आ जाता है। फाल्डर इम्पेसिवली, तो फाल्डर थोड़ा सा उदासीनता से, यस सर, हाँ जी बताइए। James turning to him suddenly with the cheque held out, अब चेक को बाहर निकालकर उसकी तरफ मुड़ते हुए, you know this cheque Falder, तुम इस चेक को पहचानते हो फाल्डर? फाल्डर, नो सर, नहीं जी मैं नहीं जानता। जेम्स, लुक एट it, अरे जरा देखो तो, you cashed it last Friday week, पिछले सप्ताह जो फ्राइडे था, शुक्रवार था, तुमने इसको कैश किया था, भुनाया था चेक को। फाल्डर, ओ यस सर, हाँ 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 जी याद आ गया, डेविस गेव it me, हाँ ये चेक तो मुझे डेविस ने दिया था। जेम्स, I know, मुझे मालूम है। And you gave Davis the cash, और तुमने डेविस को कैश दिया था इसके बदले। फाल्डर, यस सर, हाँ हाँ जी दिया था। James, when Davis gave you the cheque, जब डेविस ने तुम्हें चेक दिया, was it exactly like this, तो क्या ये ऐसा ही था cheque? Falder, yes I think so sir, हाँ जी मुझे लगता है ऐसा ही था। James, you know that Mister Walter drew that cheque for nine pounds, क्या तुम्हें मालूम है कि मिस्टर वाल्टर ने जो चेक काटा था वो नौ पाउंड का काटा था? फाल्डर, नो सर नाइन्टी, नहीं साहब नब्बे पाउंड का काटा था। जेम्स, नाइन फाल्डर, अरे नहीं फाल्डर नौ पाउंड का था। फाल्डर फेंटली, अब फाल्डर थोड़ा सा धीरे से बोलता है, I don't understand sir, मेरी कुछ समझ में नहीं आया जी। James, the suggestion of course is that the cheque was altered, भैया सुझाव हमारा ये है, हम ये कहना चाह रहे हैं कि ये चेक अल्टर किया गया है, इसमें बदलाव किया गया है।
Whether by you or Davis is the question. अब इसमें जो अल्टरेशन किया गया है, जो बदलाव किया गया है, तुमने किया है या डेविस ने किया है, अब सवाल ये है। फाल्डर, आई आई मैं मैं न, मैं न, कोक्सन, टेक your time, कोई बात नहीं, अपना समय लो, टेक your time, पूरा समय लो, आराम से सोच समझ कर बोलो। फाल्डर रिगेनिंग his passivity, अपने विचारों को याद करते हुए, थोड़ा सा आ, सोचते हुए, not by me sir, नहीं मैंने तो नहीं बदला जी। James, the cheque was handed to Coxon, ये जो चेक है ये कोक्सन को दिया गया था by Mister Walter at one o'clock, एक बजे मिस्टर वाल्टर के द्वारा। We know that Mister Coxon's lunch had just arrived, और हमको मालूम है कि मिस्टर कोक्सन का लंच उस वक्त तभी आया था। Coxon, I couldn't leave it, हाँ मैं अपना लंच नहीं छोड़ सकता था भाई, मुझे वो लंच तो टाइम से चाहिए। James, exactly, he therefore gave the cheque to Davis, हाँ बिल्कुल, और इसीलिए चेक कोक्सन ने डेविस को दे दिया। It was cashed by you at one fifteen, और ये तुम्हारे द्वारा भुनाया गया एक बजकर पंद्रह मिनट पर। We know that because the cashier recollects it, अब हमें ये इसलिए मालूम है क्योंकि कैशियर को याद है। For the last cheque he handled before his lunch, कि यही अंतिम चेक था जो उसने अपने लंच से पहले जिसका भुगतान किया था। फाल्डर, यस सर, हाँ जी हाँ जी। Davis gave it to me, Davis ने ये चेक मुझे दिया था because some friends were giving him a farewell luncheon, क्योंकि उसके कुछ दोस्त उसको विदाई भोज दे रहे थे, वो जा रहा था तो उसको फेयरवेल पार्टी दे रहे थे। James, you accuse Davis then, अच्छा तो इसका मतलब ये हुआ कि तुम डेविस पर आरोप मढ़ रहे हो। Falder, I don't know sir, मैं मुझे नहीं मालूम जी। It's very funny, ये तो बड़ी विचित्र बात है। Walter who has come close to his father, Walter जो कि अपने पिता के पास आ गया है, say something to him in a low voice, काफ़ी धीमी आवाज़ में अपने पिताजी से कुछ कहता है। James, Davis was not here again after that Saturday, Davis उस शनिवार के बाद यहाँ फिर नहीं आया। वॉज ही, क्या वो आया? Coxon, anxious to be assistance of assistance to the young man and seeing faint signs of their all being jolly once more. तो अब कोक्सन क्या है, वो एंक्शियस हैं यानी चिंतित हैं, टू बी ऑफ असिस्टेंस यानी कुछ मददगार होने के लिए, टू the young man उस युवक के प्रति, एंड सीइंग और वो देख रहे हैं फेंट साइंस यानी बहुत धुंधले से लक्षण देख रहे हैं, of their all being jolly once more, कि वो सब लोग फिर से खुशनुमा हो जाएं, तो इसके बहुत कम लक्षण उनको दिख रहे हैं। No he sailed on the Monday, नहीं वो यहाँ नहीं आया, वो तो मंडे को चला गया था।
जेम्स, वॉज ही फाल्डर? तो बताओ फाल्डर, क्या वो यहाँ आया था? फाल्डर वेरी फेंटली, फाल्डर बड़े वो धीमी आवाज़ में, नो सर, नहीं। तो अब यहाँ जो वो है शक, वो वहाँ से अब हटता जा रहा है, डेविस से हटता जा रहा है, क्योंकि जो चेंज हुआ है वो काउंटर फॉइल में ही में भी हुआ है और काउंटर फॉइल के बारे में अभी एक राज और खुलने वाला है। जेम्स, वेरी वेल then, ठीक है तो how do you account for the fact, तो तुम इस बात का हिसाब कैसे दोगे that this nought was added to the nine in the counter foil on or after Tuesday, कि ये जो नॉट का मतलब ज़ीरो वाज एडेड जोड़ा गया टू the nine, नौ में, नौ का अंक है और तो उसके आगे ज़ीरो लिखा गया in the counter foil, counter foil में ऑन the on और आफ्टर ट्यूसडे, यानी या तो मंगलवार को या फिर मंगलवार के बाद, क्योंकि अब मंडे को डेविस चला गया और मंगलवार को काउंटर फॉइल में नौ के आगे शून्य बढ़ाया गया है। कैसे? कोक्सन सरप्राइज, कोक्सन आश्चर्यचकित होकर, how is that, अरे ये कैसे? आश्चर्य की बात है। Falder gives a sort of lurch, he tries to pull himself together but he is gone all to pieces. अब लर्च का मतलब होता है टालना, तो फाल्डर एक तरीके से बात को टालना चाहता है। He tries to pull himself together मतलब वो अपने आप हिम्मत बटोरने की कोशिश करता है, साहस करने की कोशिश करता है, but he is gone all to pieces मतलब लेकिन वो आ, अंत में आ, थोड़ा सा आ, क्या है, बिखर सा जाता है। जेम्स वेरी ग्रिमली, जेम्स बड़ी गंभीरता से, out I am afraid Coxon. Coxon out मतलब सच्चाई बाहर आ ही गई, यानी जो सीक्रेट था वो आउट हो गया। आ, मुझे लगता है Coxon. The cheque book remained in Mister Walter's pocket, क्योंकि जो चेक बुक थी वो मिस्टर वाल्टर की जेब में ही थी till he came back from Trenton on Tuesday, जब तक कि वो ट्रेंटन से वापस आए मंगलवार की मॉर्निंग को, सुबह को, और जबकि जो डेविस है वो सोमवार को ही चला गया। तो मंगलवार की सुबह जब चेकबुक वापस आई है तो चेकबुक की जो काउंटर फॉइल है उसमें नौ के सामने शून्य कैसे लिखा गया? इसका मतलब ये काम डेविस ने नहीं किया। In the face of this, यानी इस बात को ध्यान में रखते हुए, यानी अंडर these conditions, इन परिस्थितियों को अगर हम ध्यान में रखें तो Falder, do you still deny, क्या तुम अभी भी इनकार करते हो that you altered both the cheque and the counterfoil, कि तुम ही ने चेक को भी बदला और तुम ही ने काउंटर फॉइल में भी गड़बड़ी की, यानी दोनों जगह ये जो नौ के आगे शून्य लगाया गया है, नाइन के आगे टी वाई लगाया गया है, ये तुम ही ने किया है। अब क्या अभी भी इस बात से इनकार करोगे?
Falder no sir no mister Howe I did it sir I did it हाँ जी हाँ जी, मुझसे ही हुआ, मैंने ही किया। Coxon succumbing to his feelings अब अपनी भावनाएँ के आगे झुकते हुए वो एकदम भावनाओं से भर गए Coxon. Dear dear what a thing to do हे भगवान, भाई तुमने भाई ये क्या कर डाला? Falder I wanted the money so badly sir मुझे पैसों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी साहब। I didn't know what I was doing मेरी समझ में ही नहीं आया मुझे कि मैं कर क्या रहा हूँ। Coxon however such a thing could have come into your head लेकिन तुम्हें ये समझ में ये तुम्हारे दिमाग में ये आ गया, वैसे तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा था कि तुम क्या कर रहे हो, और इतनी फोर्जरी, इतनी धोखेबाजी करने का ख्याल तुम्हारे दिमाग में आ गया। Falder grasping at the words अपने शब्दों पर थोड़ा लड़खड़ाते हुए, हकलाते हुए I can't think sir really मैं मैं सोच नहीं पा रहा हूँ साहब, बिल्कुल नहीं सोच पा रहा हूँ। It was just a minute of madness एक मिनट का पागलपन था ये साहब, एक मिनट का पागलपन था। James a long minute Falder ये एक लंबा मिनट था Falder tapping the counter foil counter foil को पटकते हुए फोर डेज़ एटलीस्ट कम से कम ये जो तुम्हारा एक मिनट था ना, चार दिन का था। एक, तुम एक मिनट बोल रहे हो, ये चार दिन का एक मिनट था तुम्हारा। फाल्डर सर I swear साहब मैं कसम खाता हूँ, साहब कसम खाता हूँ I didn't know what I had done साहब मेरी समझ में नहीं आ रहा, मैं कुछ समझ में नहीं आ रहा था मैंने क्या कर डाला टिल आफ्टरवर्ड्स बाद तक मेरी समझ में नहीं आया साहब। And then I hadn't the pluck और फिर मेरे अंदर हिम्मत नहीं थी साहब, मेरे अंदर हिम्मत नहीं थी। प्लक माने हिम्मत। ओ सर लुक ओवर it थोड़ा रहम खाइए, इसे अनदेखा कर दीजिए, लुक लुक ओवर माने इग्नोर कर दीजिए। I will pay the money back मैं आपकी पाई पाई लौटा दूँगा, मैं आपका पैसा लौटा दूँगा, आई I will मैं लौटा दूँगा, I promise अब मैं आपसे वादा करता हूँ साहब लौटा दूँगा। James go into your room अपने कमरे में जाओ। Falder with a swift imploring look Falder एक बहुत तेज इम्प्लोरिंग माने रिक्वेस्ट से भरी हुई नज़र के साथ, दृष्टि के साथ goes back into his room अपने कमरे में चला जाता है। There is silence और वहाँ पर शांति छा जाती है। James about as bad a case as there could be ये तो बहुत बुरा केस है, यानी इससे बुरा और क्या हो सकता है। Coxon to break the law like that in here यहाँ इस तरीके से कानून तोड़ना ये तो बुरी बात है। वाल्टर, ये वाल्टर कर दिया है, Walter what's to be done अब क्या करें।
James, nothing for it, prosecute. अब इसके लिए और कुछ नहीं कर सकते, प्रोसिक्यूट माने कानूनी कार्यवाही करेंगे, केस करेंगे। Walter, it's his first offence, अरे छोड़ दीजिए, इसका पहला ही अपराध है, पहला अपराध है। James shaking his head, James अपना सिर हिलाते हुए, यानी जो देखिए दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू में अंतर है, बाप बेटे दोनों, बेटा थोड़ा सा सिंपैथेटिक है, मॉडर्न लुक है उसका, और जो पिता हैं बहुत स्ट्रिक्ट हैं। तो ये जनरेशन गैप भी आप यहाँ देख रहे हैं कि पिताजी कठोर कार्यवाही चाहते हैं और बेटा थोड़ा सा सिंपैथेटिक है और वो चाहता है कि पहला अपराध है इसलिए माफ़ कर दिया जाए। तो वो अपना सिर हिलाते हुए कहता है I have grave doubts of that too, यानी मुझे इस बात पर भी गंभीर शक है कि ये उसका पहला अपराध है। Too neat a piece of swindling all together, too neat इतना, इतना नीट माने वैसे साफ सुथरा होता है, अ पीस ऑफ स्विंडलिंग माने होती है धोखेबाजी, ऑल टुगेदर कुल मिलाकर। तो कुल मिलाकर ये इतना शातिर तरीके से की गई धोखेबाजी है, साफ सुथरे तरीके से कि पकड़ में ना आए। Coxon, I shouldn't be surprised if he was tempted, यानी uh, भाई उसको कोई लालच आ गया होगा, uh, मुझे इस बात पे uh, कोई वो नहीं है, मुझे ऐसा लगता है uh, कि उसे लालच आ गया होगा, यानी थोड़ा सा सिंपैथेटिक कोक्सन भी है। James, life's one long temptation, जिंदगी खुद अपने आप में एक लालच है Coxon. Coxon, yes but I am speaking of the flesh and the devil, लेकिन मैं जो बात कर रहा हूँ वो फ्लैश एंड द डेविल मतलब जो शारीरिक एक आकर्षण है उसकी शैतानी की बात कर रहा हूँ। यानी जब व्यक्ति किसी की तरफ अट्रैक्टेड होता है फिजिकली या प्यार के चक्कर में होता है तो शैतान उस पर हावी हो जाता है, तो उस ऐसी मोहब्बत में वो क्या से क्या कर डालता है, बड़े-बड़े अपराध कर डालता है। तो मैं उसके बारे में कह रहा हूँ mister James, there was a woman come to see him this morning, आज सुबह एक औरत उससे मिलने आई थी। तो कोक्सन वो वाला एंगल उसके सामने रखना चाह रहे हैं कि उस औरत के चक्कर में ये काम हुआ है, वरना फाल्डर ऐसा लड़का नहीं है। तो ये जो डेविल है, जो शैतान है, वो फ्लैश वाला शैतान है, तो उस औरत के मोहब्बत के चक्कर में उससे ये हुआ है। Walter, the woman we passed, अच्छा ये क्या ये वही औरत थी जो इससे हम मिले थे? As we came in just now, जब हम अभी अभी अंदर आ रहे थे। Is it his wife, क्या वो उसकी बीवी है? कोक्सन, नो नो रिलेशन, ना ना वो आ, उसका रिलेशन नहीं है, मतलब बीवी नहीं है। रेस्ट्रेनिंग मतलब अपने आप को कंट्रोल करते हुए, what in jollier circumstances, जो कि जो खुशनुमा परिस्थितियाँ अगर होती तो, सही सलामत परिस्थितियाँ होती तो would have been a wink, वो आँख मारने जैसा होता। यानी जब इस तरीके का इलिसिट रिलेशन होता है तो लोग इसी तरीके से आँख मार के बात करते हैं, आपने देखा होगा लोगों को कि जो मियाँ बीवी का रिलेशन है पति पत्नी का, वो तो एक लीगल रिलेशन है, वैधानिक संबंध है वो, लेकिन इस तरीके का जो संबंध है किसी और की बीवी के साथ किसी का संबंध है तो वो इलीगल होता है, अवैधानिक होता है और इलिसिट है। और जब उसके बारे में बात करते हैं लोग तो इसी तरीके से आँख मार के बात करते हैं। तो तो जॉलियर सर्कमस्टांसेस में वो आँख मारना होता तो वो आँख मारते मारते रुक गया है। वो कह रहा है अ मैरिड पर्सन दो, कि वो एक शादीशुदा औरत थी। Walter, how do you know, तुम्हें कैसे मालूम? कोक्सन, ब्रॉट हर चिल्ड्रन, वो अपने बच्चे लेकर आई थी। स्कैंडलाइज्ड, अब थोड़ा सा <laughs> परेशान सा है वो, कोक्सन कैसे समझाए। They are there they were outside the office, वो जो बच्चे थे उसके वो ऑफिस के बाहर थे। James, a real bad egg, अब तो ये और भी बुरा आदमी है, यानी किसी दूसरे की बीवी जो कि जिसके बच्चे भी हैं उसके साथ इसका रिलेशन, अब तो और भी बुरी बात हो गई। Walter, I should like to give him a chance, अब मैं तो देखिए उसको एक मौका देना चाहूँगा, जो बेटा है वो ये कह रहा है। James, I can't forgive him, मैं तो उसे माफ़ नहीं कर सकता। For the sneaky way he went to work, यानी जिस तरीके से, स्नीकी वे सीक्रेटिव तरीके से, शातिर तरीके से उसने ये काम किया। Counting on our suspecting young Davis, counting on यानी वो डिपेंड कर रहा था यानी या फिर उसकी कोशिश थी कि हम सस्पेक्ट करेंगे यानी संदेह करेंगे यंग डेविस पर। If the matter came to light, अगर ये मामला सामने आता है तो हमारा शक डेविस पर जाएगा, इस तरीके से उसने ये काम किया, तो भाई मैं तो उसे माफ़ नहीं कर सकता। It was the merest accident the cheque book stayed in your pocket, ये तो एक इत्तेफाक था कि चेक बुक तुम्हारी जेब में थी, अगर तुम्हारी जेब में ना रही होती, चेक बुक भी इधर रही होती तो हमारा शक तो डेविस पे ही जाता, इस पे जाता ही नहीं, तो ये तो इत्तेफाक था। Walter, it must have been the temptation of a moment, अरे ये एक पल का कोई लालच रहा होगा, कमज़ोर पड़ जाता है इंसान कभी कभी, कोई पल ऐसा आता है। ही हैडंट टाइम, उसको, उसके पास वक्त नहीं था। James, a man doesn't succumb like that in a moment, अरे इस तरीके से व्यक्ति एक पल में नहीं गलती करता। सकम माने वैसे समर्पण करना होता है, यील्ड, सरेंडर, तो एक पल में व्यक्ति ऐसे समर्पण नहीं करता बेटा। If he is a clean mind and habits, अगर वो साफ सुथरे दिमाग वाला, साफ सुथरी आदतों वाला बंदा हो, नीयत जिसकी साफ हो, वो एक पल में ऐसी गलती नहीं करता मेरे लाल। He is rotten, ये तो सड़ा हुआ इंसान है। Got the eyes of a man who can't keep his hands off.
उसके अंदर उसकी जो नज़र है, उसकी जो नीयत है ऐसी है who can't keep his hands off मतलब जो अपने हाथों को नहीं रोक सकता जब मौका मिले तो। When there is money about जब सामने पैसा हो तो वो अपने हाथों को कंट्रोल नहीं कर सकता, ऐसा बंदा है ये तो। वाल्टर ड्राइली वाल्टर थोड़े रूखेपन से we hadn't notice that before अब हमने ये सब कुछ पहले तो कभी महसूस नहीं किया, भाई आज हो गया, ऐसा हमें तो कभी महसूस नहीं हुआ फाल्डर के बारे में। James brushing the remark aside इस ब्रशिंग माने इग्नोर करते हुए, एक तरफ को रखते हुए इस रिमार्क को, इस टिप्पणी को कि भाई ऐसा पहले कभी फाल्डर के बारे में महसूस नहीं हुआ तो इसको एक तरफ करते हुए I have seen lots of these those fellows मैंने ऐसे बहुत सारे <coughs> बंदे देखे हैं इन my time मेरे ज़माने में। No doing anything with them except to keep them out of harm's way यानी no doing anything with them उनके साथ और कुछ नहीं किया जाएगा, किया जाना चाहिए या किया जा सकता है एक्सेप्ट सिवाय इसके to keep them out of harm's way यानी उनको, उनसे दूरी बना के रखी जाए। They have got a behind spot वैसे ब्लाइंड स्पॉट होना चाहिए, यानी उनके चरित्र में कमी होती है है ना, वीकनेस ऑफ कैरेक्टर उनके अंदर होती है, तो ऐसे लोगों को दूर ही रखा जाना चाहिए। वाल्टर, इट्स पीनल सर्विट्यूड, भाई ये तो जेल की सज़ा होगी। Coxon, they are nasty places, prisons, जो जेलें होती हैं वो तो बड़ी ख़राब जगह होती हैं, बड़ी भयानक जगह होती हैं। तो जेम्स कहते हैं हेजिटेटिंग, थोड़ा सा हिचकिचाते हुए, I don't think how it's possible to spare him, यानी मुझे नहीं लगता कि उसको छोड़ देना कैसे संभव है। यानी ये चाहें तो छोड़ सकते हैं, लेकिन फिर भी जेम्स कह रहे हैं और ख़ुद ही उसको जेल भेज रहे हैं और ख़ुद ही कह रहे हैं कि उसको छोड़ना कैसे संभव है, ये मुझे नहीं लगता। Out of the question to keep him in the office, उसको ऑफिस में रखना तो आउट ऑफ क्वेश्चन है, यानी सवाल ही नहीं उठता उसको ऑफिस में रखने का। Honesty is the sine qua non, तो जो ऑनेस्टी है, ईमानदारी है, वो साइन क्वा नोन मतलब सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है, मतलब मोस्ट इम्पोर्टेंट कंडीशन है। कोक्सन हिप्नोटाइज्ड, कोक्सन थोड़ा सा सम्मोहित होते हुए, ऑफ कोर्स it is, हाँ बिल्कुल ये है, यानी थोड़ा सा अपने ऊपर ले रहे होंगे कि मैं ईमानदार हूँ, मैंने आ, कभी अपनी ज़िंदगी में ऐसा नहीं किया है, तो अपने आप ऊपर थोड़ा सा हिप्नोटाइज्ड होंगे, अपने ऊपर भी गर्व महसूस कर रहे होंगे कोक्सन।
James, equally out of question to send him out amongst people who have no knowledge of his character. अब ये भी एक आ, सवाल है जो जेम्स कह रहे हैं। आ, इस वजह से भी काफ़ी लोगों को जेल भेजा जाता है कि वो समाज में भेजने लायक नहीं है, यानी बाहर रहेंगे तो वो और अपराध कर सकते हैं, है ना, समाज को नुकसान हो सकता है। तो यही बात जेम्स कह रहे हैं यहाँ पर। देखिए दोनों पॉइंट ऑफ व्यू अपने आप में तर्क संगत हैं, है ना, लॉजिकल हैं, तो जेम्स को हम दोषी नहीं ठहरा सकते। दोनों पॉइंट ऑफ व्यू पर एक डिस्कशन करने को आता है, टिप्पणी लिखने को आती है। जेम्स का पॉइंट ऑफ व्यू और वाल्टर का पॉइंट ऑफ व्यू एग्जाम में आता है। तो अब ये जो आर्ग्यूमेंट्स हैं ये आपको जेम्स के फेवर में देने होंगे कि इक्वली आउट ऑफ क्वेश्चन, उतना ही ये है कि आउट ऑफ क्वेश्चन है, मतलब सवाल ही नहीं पैदा होता है टू सेंड हिम आउट, उसको भेजने का, अमंगस्ट पीपल, उन लोगों के बीच में, हु हैव नो नॉलेज, जिनको कोई ज्ञान नहीं है ऑफ his character, उसके चरित्र का। तो अब ये मान लीजिए इसको छोड़ दिया जाए, हम इस पर कोई मुकदमा ना करें, इसको छोड़ दें, तो ये समाज में जाएगा, समाज में जाके ये और अपराध करेगा, इसी तरीके के और लोगों के साथ धोखाधड़ी करेगा। तो ये one must think of society, तो व्यक्ति को समाज के बारे में भी तो सोचना चाहिए, है ना। बहुत सारे अपराधी ऐसे हैं जिनको जमानत मिल गई, छोड़ दिया गया, उन्होंने फिर से वही अपराध किया, है ना। बहुत सारे आपने कहानियाँ सुनी होंगी, मैं यहाँ रिपीट करूँ तो थोड़ा सा वैसे ही लंबा हो रहा है ये वीडियो, लेकिन आप अखबारों में, न्यूज़ में रोज़ाना सुनते होंगे कि जमानत पर छूटा हुआ था अपराधी और उसने फिर अपराध कर दिया, वो फिर जेल चला गया। कई कई बार दो दो बार छूट जाते हैं जमानत पर और आके फिर अपराध करते हैं। तो वही है कि हमें समाज के बारे में भी तो सोचना है। अब वाल्टर कह रहा है but to brand him like this, लेकिन अब उसको ब्रांड माने दोषी ठहराना, ब्लेम करना कि भाई इतना बड़ा अपराध भी नहीं है, लेकिन अगर उसको जेल भेज दिया गया तो उस पर एक ठप्पा लग जाएगा अपराधी का। ये भी एक बड़ी बात है कि जैसे जो माइनर होते हैं, अठारह साल से कम के लड़के होते हैं, बच्चे होते हैं, तो उनको अक्सर उनका न तो नाम सामने लाया जाता है जब वो अपराध करते हैं, और दूसरा उनको तीन साल में रिहा कर दिया जाता है। कोशिश ये की जाती है कि उनको जेल ना हो, क्योंकि उनकी ज़िंदगी सामने होती है और उन पर ठप्पा लग जाता है अपराध का। तो यही बात वाल्टर कह रहा है कि लेकिन उस पर ठप्पा लगाना अपराध का। James, if it had been a straightforward case, अगर ये एक स्ट्रेट फॉरवर्ड मतलब सीधा साधा सामान्य केस होता, I would give him another chance, तो मैं उसको एक और मौका देता। It's far from that, लेकिन ये उससे कोसों दूर है। He has dissolute habits, उसकी जो हैबिट्स हैं, जो उसकी आदतें हैं, वो डिसोल्यूट माने इमोरल हैं, अनैतिक हैं। यानी भाई किसी दूसरे की बीवी से संबंध रखना जिसके दो बच्चे हैं, तो ये तो अनैतिक हुआ ना, किसी भी समाज में ये तो अनैतिक है। तो उसकी ख़राब आदतें हैं। Coxon, I didn't say that, मैंने ऐसा नहीं कहा। एक्सटेन्यूएटिंग सर्कमस्टांसेस, यानी वो ऐसी परिस्थितियाँ हैं जिन्होंने उसको विवश कर दिया है ना। एक्सटेन्यूएटिंग सर्कमस्टांसेस यानी ऐसी परिस्थितियाँ जिन्होंने उसको कंपेल कर दिया, बाध्यकारी परिस्थितियाँ थीं। जेम्स, सेम थिंग, एक ही बात है। He is gone to work in the most cold blooded way, यानी उसने जो काम किया है वो कोल्ड ब्लडेड मैनर में किया है, जानबूझकर किया है, डेलिबरेटली किया है। टू डिफ्रॉड हिज एम्प्लॉयर्स, यानी उसने अपने एम्प्लॉयर्स, यानी हमने उसको काम दिया है, हम उसके एम्प्लॉयर्स हैं और उसने हमारे साथ ही चीट किया है, धोखा दिया है, डिफ्रॉड में धोखा दिया है। एंड कास्ट द ब्लेम, और उस एक और अपराध देखिए कि उसने ब्लेम डाला, कास्ट माने डालना, द ब्लेम दोष, दोष डाला ऑन एन इनोसेंट मैन, एक मासूम इंसान पर, यानी डेविस पर दोष डाल दिया इसका। If that's not a case, अगर ये मामला नहीं है, फॉर the law, कानून के लिए, टू टेक इट्स कोर्स, कि कानून अपना रास्ता अख्तियार करे, यानी कानून इसको अपनी गिरफ्त में ले, अगर इसके लायक ये केस नहीं है, I don't know what is, तो मैं नहीं जानता कि कौन सा केस ऐसा है जिसमें कानून एक इंसान को गिरफ्तार करे। यानी अगर ये छोड़ देने लायक केस है तो फिर कानून के द्वारा गिरफ्तार करने लायक कौन सा केस है। Walter, for the sake of his future though, फिर भी उसके भविष्य की खातिर उसको छोड़ दीजिए, वाल्टर जो बेटा है वो ये कहना चाहता है। जेम्स सार्कास्टिकली, थोड़ा व्यंग करते हुए जेम्स कहते हैं, according to you no one would ever prosecute, अब तुम्हारा मतलब, तुम्हारे अनुसार तो फिर किसी को दंडित किया ही नहीं जाना चाहिए, किसी पर कोई मुकदमा होना ही नहीं चाहिए। वाल्टर नेटल्ड, वाल्टर थोड़ा सा नाराज सा होकर, I hate the idea of it, मुझे तो इस विचार से ही नफरत है, यानी इस तरीके से किसी पर मुकदमा करना इससे नफरत है। Coxon, we must have protection, अब हमें थोड़ा सा प्रोटेक्शन लेना चाहिए, मतलब संरक्षण तो मिलना ही चाहिए। James, this is degenerating into talk, तो हम डिजेनरेट करना मतलब मुद्दे से हट रहे हैं, जो हमारी बातचीत है उसके मुद्दे से हम हट रहे हैं। He moves towards the partners room, अब वो पार्टनर्स रूम में जाते हैं। Walter, put yourself in his place father, थोड़ी देर के लिए खुद को उसकी जगह रख के देखिए पिताजी। James, you ask too much of me, अब तुम मुझसे बहुत ज़्यादा मांग कर रहे हो, यानी मैं फाल्डर की जगह अपने आप को रख के देखूं, ये तो टू मच है भैया, ऐसा बहुत ज़्यादा डिमांड कर रहे हो बेटा।
Walter, we can't possibly tell the pressure there was on him. अब भाई हम कैसे बता सकते हैं कि उसके ऊपर कितना प्रेशर था, है ना, उसने किस परिस्थिति में ऐसा काम किया। James, you may depend on it my boy, तुम इस पर निर्भर रह सकते हो बेटा। If a man is going to do this sort of thing he will do it. अगर एक बंदे को इस प्रकार का काम करना है तो वो ज़रूर करेगा, प्रेशर और नो प्रेशर, चाहे उसके ऊपर कोई प्रेशर हो, दबाव हो, चाहे कोई दबाव ना हो। If he isn't, और अगर उसको नहीं करना है, nothing will make him do it, तो कोई भी परिस्थिति उससे ऐसा काम नहीं करवा सकती। Walter, he will never do it again, वो फिर ऐसा कभी नहीं करेगा पिताजी। कोक्सन फैचुअसली, कोक्सन थोड़ा सा मूर्खतापूर्ण तरीके से, suppose I were to have a talk with him, अच्छा सोचिए मैं ज़रा उससे बात कर लूँ तो। We don't want to be hard on the young man, हम नहीं चाहते कि इस युवक के साथ कोई कठोरता की जाए। James, that will do Coxon, मतलब अब तो ये होगा Coxon. I have made up my mind, मैंने निश्चय कर लिया है। He passes into the partners room, वो पार्टनर्स रूम में जाते हैं। Coxon after a doubtful moment, एक शंकापूर्ण क्षण के बाद, we must execute excuse your father, execute, हमें आपके पिताजी को माफ़ कर देना चाहिए। I don't want to go against your father, मैं आपके पिताजी के खिलाफ नहीं जाना चाहता। If he thinks it right, अगर उनको लगता है कि ये बात सही है। वाल्टर, कन्फाउंड it, लानत भेजो इस पर। Coxon, why don't you back me up, तुम मेरा साथ क्यों नहीं देते? You know you feel, तुम्हें मालूम है तुम स्वयं ऐसा करना चाहते, तुम मतलब you feel का मतलब तुम, तुम्हारी खुद सिंपैथी है उसके साथ, सहानुभूति है, तो भी तुम मेरा साथ क्यों नहीं दे रहे? Coxon on his dignity, Coxon अपने आत्मसम्मान के साथ, I really can't say what I feel, मैं तो खुद नहीं बता सकता आपको कि मैं क्या महसूस कर रहा हूँ। Walter, we shall regret it, अगर हमने ऐसा किया तो हमें इस पर अफसोस होगा, यानी अगर फाल्डर को सज़ा दिलवा दी हमने तो हमें इस पर अफसोस होगा। Coxon, he must have known what he was doing, उसको सोचना चाहिए था कि वो क्या कर रहा है। वाल्टर बिटरली, वाल्टर थोड़ी कड़वाहट से, the quality of mercy is not strained. अब इस लाइन से तो आप परिचित हैं अगर आपने मर्चेंट ऑफ वेनिस मेरे साथ पढ़ा है तो the quality of mercy is not strained, ये uh, जो ट्रायल सीन है मर्चेंट ऑफ वेनिस का, तो उसमें पोर्शिया ये कहती है, है ना, शाइलॉक अपना कानून के हिसाब से अपना न्याय मांगना चाहता है और एंटोनियो के दिल से एक पाउंड गोश्त काटना चाहता है, चाकू अपना तैयार कर रहा है, और पोर्शिया उससे दया की अपील करती है। और the quality माने गुण, ऑफ मर्सी दया का, is not stand माने जबरदस्ती का नहीं है।
Coxon looking at him askance यानी उसकी तरफ़ तिरछी नज़र डालते हुए कम कम आओ आओ Mister Walter we must try and see it sensible अब हमें चलते हैं, देखते हैं और समझदारी से व्यावहारिक प्रैक्टिकली हम क्या कर सकते हैं उस नज़र से देखते हैं। Sweedle entering with a tray Sweedle एक ट्रे लेकर आता है। Your lunch sir आपका लंच आ गया श्रीमान जी। While Sweedle is putting it down जब स्वीडल वो लंच की ट्रे रख रहा है ऑन कोक्सन्स टेबल कोक्सन की मेज पर द डिटेक्टिव विस्टर डिटेक्टिव का नाम याद रखिएगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में पूछा जाता है तो जो जासूस विस्टर हैं एंटर्स द आउटर ऑफ़िस वो बाहरी ऑफ़िस में प्रवेश करते हैं and finding no one there जब उनको वहाँ कोई नहीं मिलता comes to the inner doorway तो अंदर के दरवाजे पर आ जाते हैं। He is a square medium sized man तो वो एक स्क्वायर का मतलब स्ट्रॉन्ग ताकतवर मीडियम साइज़ का व्यक्ति है क्लीन शेप्ड यानी क्लीन शेप्ड है, दाढ़ी नहीं है, मूछें नहीं है। इन अ सर्विसेबल सर्विसेबल माने सर्विसेबल ब्लू सर्ज सूट तो जो पहनने योग्य ब्लू सर्ज सूट उन्होंने पहन रखा है, जैसा सार्जेंट की ड्रेस होती है एंड स्ट्रॉन्ग बूट्स और बड़े मज़बूत से जूते पहन रखे हैं बूट्स पहन रखे हैं। Wister to Walter Wister Walter से कहते हैं फ्रॉम स्कॉटलैंड यार्ड सर मैं स्कॉटलैंड यार्ड से आया हूँ डिटेक्टिव सार्जेंट विस्टर मैं डिटेक्टिव सार्जेंट विस्टर हूँ। वाल्टर आस्केंस वाल्टर थोड़ी तिरछी नज़र से वेरी वेल ठीक है I will speak to my father मैं अपने पिताजी को बता देता हूँ। He goes into the partners room वो पार्टनर्स रूम में जाता है एंड जेम्स एंटर्स और जेम्स अंदर आते हैं। जेम्स मॉर्निंग जेम्स ये जेम्स ने मॉर्निंग कहा क्या? ये मुझे लगता है कि सार्जेंट ने कहा होगा क्योंकि जेम्स जेम्स लगातार दो बार आ रहा है। In answer to an appealing gesture from Coxon Coxon की तरफ़ से एक अपीलिंग जेस्चर है, यानी थोड़ा सा वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं। I am sorry मुझे अफसोस है, यानी कोक्सन फिर से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि छोड़ दो उसको, मत करो ऐसा, लेकिन वो कह रहे हैं मुझे अफसोस है। I would stop short of this if I felt I could यानी मैं इस बात को यहीं छोड़ देता। I would stop short यानी इस बात को मैं छोड़ देता। If I felt अगर मुझे महसूस होता I could कि मैं ऐसा कर सकता हूँ। ओपन that door वो दरवाज़ा खोलो। Sweedle wondering and scared Sweedle थोड़ा आश्चर्यचकित होते हुए और डरते हुए ओपन से दरवाजे को खोल देता है। कम here mister Falder बाहर आओ mister Falder as Falder comes shrinkingly out तो फाल्डर सिकुड़ते हुए, झिझकते हुए बाहर आता है। The detective तो जो जासूस है in obedience to a sign यानी इन ओबीडियंस माने मानते हुए एक साइन यानी इशारा फ्रॉम जेम्स की तरफ़ से। तो जेम्स इशारा करते हैं सार्जेंट को और slips his hand out and grasps his arm तो अपना हाथ बढ़ाते हैं और उसकी बाह पकड़ लेते हैं फाल्डर की। फाल्डर रिकॉइलिंग फाल्डर थोड़ा सा उछलते हुए पीछे की ओर हटते हुए ओ नो ओ नो, अरे नहीं नहीं Wister come come there's a good lad अरे भाई, अच्छे लड़के हो तुम, आओ आओ। James I charge him with felony मैं उस पर धोखाधड़ी का आरोप लगाता हूँ। फाल्डर ओ सर अरे मालिक there someone कोई है I did it for her मैंने ये उसकी खातिर किया। Let me be till tomorrow मुझे कल तक का मौका दे दीजिए, मैंने किसी और की खातिर ये किया है, कोई और है। uh, छोड़ दीजिए मुझे मालिक। लेकिन किसी उनको दया नहीं आती। James motions with his head James अपने uh, सिर से इशारा करते हैं। At that sign of hardness और ये कठोरता का एक इशारा है उस पर फाल्डर बिकम्स रिजिड फाल्डर थोड़ा सा कठोर हो जाता है। Then तब टर्निंग मुड़ते हुए ही गोज आउट क्वाइटली वो चुपचाप चला जाता है इन the detectives grip यानी डिटेक्टिव की पकड़ में, जासूस की पकड़ में। जेम्स फॉलोज जेम्स पीछे पीछे जा, चलते हैं स्टिफ एंड इरेक्ट वो बड़े कठोर और बिल्कुल सीधे तने हुए चलते हैं। Sweedle rushing to the door Sweedle दरवाजे की ओर दौड़ता है विद ओपन माउथ अपना मुँह खोले हुए परस्यूज देम उनके पीछे पीछे जाता है through the outer office into the corridor बाहर के ऑफ़िस में से होकर बरामदे तक उनके पीछे पीछे जाता है। When they have all disappeared जब वो सभी जा चुके होते हैं कोक्सन स्पिन्स तो कोक्सन घूमता है कंप्लीटली राउंड पूरी गोल घूमता है and makes a rush for the outer office और दौड़कर बाहरी ऑफ़िस की ओर जाता है। कोक्सन होर्सली कोक्सन भरे हुए गले से सूखी सी ड्राईली आवाज़ में here here what are we doing अरे अरे, ये हम क्या कर रहे हैं? और उसके बाद there is silence शांति हो जाती है। He takes out his handkerchief वो अपना रुमाल निकालते हैं एंड मॉप्स the sweat और पसीना पहुँचते हैं फ्रॉम his face अपने चेहरे से going back blindly to his table यानी यूँ ही ब्लाइंडली बिना देखे हुए अपनी मेज की ओर जाते हुए ही सिट्स डाउन वो बैठ जाते हैं एंड स्टेयर्स ब्लैंकली और खालीपन से घूरते हैं एट his lunch अपने लंच को। यानी कहाँ तो वो गरम गरम ही लंच खाते थे, बिल्कुल ठंडा नहीं होने देते थे और उन्हें गरम गरम लंच खाना था, इसीलिए ये सारा बखेड़ा हुआ, नहीं तो उस चेक को जाके वो खुद ही भुना लाते तो शायद ऐसा नहीं होता।
फाल्डर के हाथ में चेक नहीं जाता और फाल्डर उसमें फोर्जरी नहीं करता, लेकिन उन्हें तो अपना लंच गरम गरम खाना था, इसलिए वो गए नहीं और सारा ये बखेड़ा हुआ। लेकिन आज वो लंच रखा हुआ है और वो उस लंच को घूर रहे हैं। काफ़ी देर पहले आ चुका है, स्वीडल रख के जा चुका है और वो खा नहीं रहे हैं, सिर्फ घूर रहे हैं उसको। तो ये थोड़ा आयरनिकल है, आयरनी है। अब यहाँ पर जैसा मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि प्रॉब्लम प्ले है, तो बहुत सारी समस्याएं आप देख रहे हैं, दोनों पॉइंट ऑफ व्यू हैं, दोनों पॉइंट ऑफ व्यूज़ की, दोनों दृष्टिकोणों की अपनी अपनी समस्याएं हैं, दोनों की अपनी अपनी अच्छाइयाँ हैं। तो ये संघर्ष अभी आगे चलेगा और हम इसको जारी रखेंगे, पढ़ेंगे इसको। ये एक्ट यहाँ समाप्त हुआ, ये वीडियो भी मैं यहाँ समाप्त करूँगी। धन्यवाद।